पिछले वीडियो में हमने देखा था कि जो डॉलर था वह पंच मारकर गॉड ऑफ सनलाइट का सिर फोड़ देता है और इसके बाद में जो डॉलर था वह अपने हाथ को मस्काता हुआ एरिना से बाहर निकल जाता है और एरिना के अंदर डॉलर के नाम के नारे लगने लगते हैं, लेकिन यहाँ पर डॉलर को इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है और जो डॉलर था वह इस जगह से बहुत ही आसानी से निकल जाता है। वहीं हम देखते हैं कि जो मास्टर नूब था वह इस चीज़ को रिकॉर्ड करने के लिए जल्दी से अपने हाथ में डायरी और पेन लेकर इस पूरे सीन को रिकॉर्ड करते हुए लिखते हैं। वहीं वहीं एरिना में बैठी हुई नाइटमेयर वीर का जो रूप लेकर रखा था वह जैसे ही एरिना से बाहर निकलती है तो ठीक उसी वक्त एरिना के अंदर से बहुत सारे लोग वीर के पीछे पड़ने लगते हैं और वीर को रुकने के लिए कहते हैं। तभी जो वीर था वह पीछे मुड़ता है। तभी एक बंदा वीर से कहता है, भाई वीर, तुम जानते हो क्या गॉड ऑफ सनलाइट को डॉलर ने मार दिया है। जब सभी लोग वीर से सवाल कर रहे थे तो उसी वक्त कोई बंदा आकर या बंदी आकर एकदम से ताली बजाता है, जिसकी वजह से सभी का ध्यान उसकी तरफ चला जाता है। और हम देखते हैं कि जिसने ताली बजाई थी वह और कोई नहीं होती है बल्कि माही होती है। माही की ताली बजाने के बाद में सभी का ध्यान माही के ऊपर चला जाता है और जो माही थी वह अपने हाथ से इशारा करती हुई सभी को वहां से जाने के लिए कहती है। तभी सभी लोग बातें करते हुए उस जगह से निकल जाता है और जो माही थी वह तिरछी नजर करके सभी को जाते हुए देखती है। जब सभी लोग वहां से चले जाते हैं तो उसी वक्त माही जो थी वह अपनी तरफ आगे इशारा करती हुई वीर से कहती हैं, अब कई वर्षों के बाद में गॉडेस फाइट के अंदर अब हमारे पास टॉप टेन की रैंक में दसवीं रैंक अभी इस वक्त हम होल्ड करके रखे हुए हैं। यह मानवता के लिए कितना बड़ी बात होने जा रही है। माही ऐसा कहने के बाद में मुस्कुराती हुई कहती हैं, मुझे डॉलर की आगे होने वाली फाइट का इंतजार नहीं हो रहा है, आखिरकार अगली फाइट कब होने वाली है। इसके बाद में अचानक से सीन शिफ्ट होता है और अब हम समुद्र के अंदर देखते हैं जहां पर वीर का क्रिस्टल पैलेस था और वह चमचमा रहा था। तभी हम देखते हैं क्रिस्टल पैलेस के अंदर जो वीर था वह जमीन पर धराशायी पड़े हुए था और वह पूरी तरीके से थका हुआ और जख्मी लग रहा था। और जो वीर था वह इस जमीन पर पड़े हुए ही चिल्लाते हुए अपने आप से कहता है, यार मैं बिल्कुल भी हिलना नहीं चाहता, मेरा पूरा शरीर बहुत ही तेज दर्द कर रहा है। इतना बोलने के बाद में जो वीर था वह फिर से अपने आप से कहता है, यार ऐसी लड़ाई मैं दोबारा कभी भी नहीं करना चाहता, यह बहुत ही थकान भरी होती है। वहीं जो दूसरी तरफ जीरो थी वह वीर को जमीन पर लेटे हुए देखती है तो वह सिल्वर फॉक्स को अपने साथ लेकर वीर के पास आती है और सिल्वर फॉक्स जो थी वह वीर के पास आने के बाद में फटाफट से वीर के गाल को चाटने लगती है और वीर के घावों को ठीक करने की कोशिश करती है। तभी जो वीर था वह अपनी आंखें खोल लेता है और अपने मन में सोचने लगता है, गॉडेस फाइट में अब जितनी भी टॉप टेन लिस्ट में जितनी भी स्पिरिटें शामिल है वह भगवान के पुत्र की स्पिरिट से ज़्यादा ही मजबूत होगी और इस वक्त उनसे फाइट करना मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होने वाला है, क्योंकि मेरी कंडीशन इतनी ज़्यादा अच्छी भी नहीं है और अभी मैं सुपर एलियनों से भी ठीक से फाइट नहीं कर सकता हूँ और उन्हें अकेले बैटल में नहीं हरा सकता हूँ। इसलिए मुझे लगता है कि अब मुझे रुक जाना चाहिए। जब वीर ये सब कुछ सोच रहा था तो उसी वक्त जीरो भी झुक कर वीर को देखकर कुछ कहने वाली थी। तभी अचानक से ही जो क्रिस्टल पैलेस था उसके अंदर येलो कलर की रोशनी पड़ती है, उसे देखकर जो ज़ीरो थी वह कहती ये क्या हो रहा है? और वीर भी फटाफट से उठकर सामने की तरफ़ देखता है। तो जो वीर था उसके नोटिफिकेशन सिस्टम में नोटिफिकेशन आता है कि आपने दसवीं रैंक हासिल की है, इसलिए आपको एक रिवॉर्ड मिलने वाला है, इसलिए आप इस रिवॉर्ड को अनलॉक कर सकते हैं। इस घोषणा को सुनने के बाद में जो वीर था वह अपने मन में सोचने लगता है, क्या गॉडेस फाइट खत्म हो गई? ऐसा कब हुआ? और ऐसा सुनने के बाद में जो डॉलर था वह निराश होता हुआ कहता है, लगता है मुझे इस साल तो इस दसवें रैंक पर ही रुकना होगा। देखते हैं नेक्स्ट टाइम क्या होता है। ऐसा कहने के बाद में जो वीर था वह अपने पैरों पर खड़ा होकर बोनस को लेने के लिए चला जाता है, यानी रिवॉर्ड को लेने के लिए चला जाता है और जाते हुए वीर अपने मन में कहता है, दसवीं रैंक हासिल करने वाले इंसान को जहाँ तक मुझे पता है एक यादृच्छिक बोनस मिलता है, जिसे हासिल करना भी आसान नहीं होता है। तो देखते हैं मुझे रिवॉर्ड के रूप में क्या मिलता है। वीर ऐसे बड़बड़ाता हुआ रिवॉर्ड लेने के लिए जहाँ पर लाइट ग्लो हो रही थी वहाँ पर चला जाता है। तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर एक बहुत बड़ा येलो कलर का जो पत्थर था वह ग्लो कर रहा था और वहाँ जाकर वीर उस पत्थर पर अपना हाथ रख देता है। वीर अपने सामने वाले येलो पत्थर में देखता है कि वहाँ पर जो पत्थर था उसके अंदर बहुत सारी स्पिरिटें नज़र आ रही थी और वहाँ पर हेवन की जो स्पिरिट थी वो भी है, साथ ही वहाँ पर बहुत सारी एलियन की जो स्पिरिट थी वो भी थी, डेविल सोले थी, बहुत सारी चीज़ें थी जो उस पत्थर के अंदर था। इन सभी चीज़ों को देखने के बाद में जो वीर था वह लार टपकाते हुए अपने मन में ख्याली पकवान बनाता हुआ कहता है, क्या ऐसा हो सकता है कि मुझे यादृच्छिक रूप में सुपर एलियन की डेविल सोल मिल जाए और मैं सीधे ही रूलर ऑफ़ लाइट के बरोबर पावरफुल हो जाऊँ और अगली बार जब भी उससे पावरफुल कोई भी एलियन या फिर स्पिरिट हो तो मैं उससे बिल्कुल भी नहीं डरूँगा और बहुत ही आसानी से फाइट दे पाऊँगा। वीर ऐसा सोचता हुआ पत्थर पर हाथ रखता है और पत्थर से कहता है, मुझे ये वाली चीज़ दो, मुझे ये दो, मुझे ये दो, अद्भुत, बहुत बढ़िया, हाँ मुझे ये दो। तभी अचानक हम देखते हैं कि उस पत्थर के अंदर से एक बहुत बड़ा जो ड्रैगन था बैंगनी कलर का, वह वीर की तरफ़ आता है। वीर इसे देखता है और कहता है, यार ये क्या मिल गया मुझे, मुझे ऐसा लगता है कि यह एक गैलेक्सी एलियन है। यार इस दुनिया में कभी भी कोई भी सुंदर चीज़ बिल्कुल भी आसानी से नहीं मिलती है। जब वीर ऐसा कहता है तभी हम देखते हैं कि वह जो पर्पल कलर का जो ड्रैगन था वह सीधे ही वीर के सी ऑफ़ सोल में चला जाता है। वीर उस ड्रैगन को अपने सामने देखकर उसे हाथ लगाता है और कहता है, क्या ऐसा हो सकता है कि इस मॉन्स्टर की आत्मा को डायरेक्ट ही जो था वह काबू करके रखा है। अब मुझे पता नहीं कि इस ड्रैगन, इस एलियन के अंदर किस तरीके की पावर है, मुझे इसका पता लगाना होगा। और जो वीर था यह सब कुछ सी ऑफ़ सोल के अंदर महसूस कर रहा था और वहाँ पर ड्रैगन से बात करने की कोशिश कर रहा था। इसके बाद में जो वीर था वह इस ड्रैगन की पावर का पता लगाने के लिए इसके ऊपर बैठ जाता है और अपनी पावर को रिलीज करता है। तभी हम देखते हैं कि जो ड्रैगन यह उड़ने लगता है और तभी ये जो ड्रैगन था यह वीर की तरफ़ आसमान में उड़कर इसके अंदर समाने लगता है। तभी जो वीर था उसे एहसास होता है कि इसी ड्रैगन का यूज़ करने के बाद में यह ऑटोमेटिक ही जब चाहे अपना असली रूप धारण कर सकता है और इस ड्रैगन में बदल सकता है। यह जानकर वीर खुश होता ही है और अपनी मुट्ठी बंद करता हुआ अपने आप से कहता है, क्या मुझे इसे एक बार ट्राई करना चाहिए? और वीर ऐसा अपनी मुट्ठी बंद करता है और कहने लगता है। तभी हम देखते हैं कि वीर के पास एक लाइटनिंग बोल्ट आता है और वीर के चारों तरफ़ की जो एनर्जी घेरा था उसे तोड़ने की कोशिश करता है। वीर यह देखकर उस एनर्जी बोल्ट की तरफ़ देखता है तो वो देखता है कि यह किसी और ने नहीं बल्कि सिल्वर फॉक्स ने किया है, जो वीर को बदलने वाले डेविल सोल में चेंज नहीं होने देता है। तो वीर चिल्लाते हुए सिल्वर फॉक्स से कहता है, सिल्वर फॉक्स तुम ये क्या कर रही हो? सिल्वर फॉक्स अजीब सा फेस बनाकर वीर की तरफ़ देखने लगती है और वीर को समझ में नहीं आता है कि अभी अभी क्या हो रहा है। और वह टुकुर टुकुर वीर को देखने लगती है और वह कुछ समझने की कोशिश करती है। सिल्वर फॉक्स के द्वारा भेजी हुई बिजली को खाने के बाद में वीर सिल्वर फॉक्स की तरफ़ देखने लगता है और मन में सोचता है, भले सिल्वर फॉक्स ने इस वक्त मेरे ऊपर बिजली से अटैक किया है, लेकिन उसके द्वारा भेजी गई जो बिजली थी वह बहुत ही कम थी। मैं ठीक हूँ, शायद मुझे यह रोकना चाहती है, लेकिन क्यों? वीर ऐसा करने के बाद में अपने आसपास के धुएँ को देखता है तो वीर कहता है, यार सिल्वर फॉक्स की लाइटनिंग की वजह से मेरे आसपास का जो धुआँ था वो पूरी तरीके से खत्म हो गया था, लेकिन अब फिर से यह धुआँ बढ़ रहा है। चलो ठीक है, अब हम फिर से फिर से स्टार्ट करते हैं। वीर ऐसा कहने के बाद में सिल्वर फॉक्स को उठा लेता है और सिल्वर फॉक्स से कहता है, क्यों तुम टेंशन ले रहे हो, मैं ठीक हूँ, वैसे भी यह एलियन की एनर्जी तो है जिससे तुम इतनी परेशान क्यों हो रही हो, चलो हम इसे फिर से स्टार्ट करते हैं। तभी जो सिल्वर फॉक्स थी वह अपने अंदर से लाइटनिंग बोल्ट को निकालते ही वहीं पर वीर जो बहुत था वो था वो बहुत ही ज़्यादा खुश था और जो सिल्वर फॉक्स थी वह वीर के ऊपर बहुत ही खतरनाक वाली लाइटनिंग एनर्जी का अटैक करती है, जिसकी वजह से जो वीर था वह वहीं का वहीं पकौड़ा बन जाता है और ज़मीन पर गिर जाता है। और वीर के नीचे गिरने के बाद में जो वीर था उसके अंदर से बहुत तेज़ धुआँ निकलता है और उसके बाद में जो ज़ीरो थी वह वीर को संभालने के लिए आती है। साथ ही सिल्वर फॉक्स वीर के सिर पर हाथ फेरने के लिए अपने पंजे को आगे करती है और वही हम वीर को देखते हैं जो जो सिल्वर फॉक्स के अटैक की वजह से, लाइटनिंग अटैक की वजह से ज़मीन पर गिरने लग, गिर जाता है और रोने लगता है। और वीर बोलता है, मेरी बिल्ली और मुझी को म्याऊं कर रही है, ये कैसा ज़माना आ गया है। तो इसी के साथ वीर ये भी कहता है, जिन लोगों ने अभी तक Chharwa YT YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अब सभी एपिसोड इस पर ही आ रहे हैं। तो भाई लोगों सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन ऑन कर लेना। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि जो वीर था वह खुशी के मारे सिल्वर फॉक्स को उठाकर उसे खिलाने जा रहा था, तो उसी वक्त जो सिल्वर फॉक्स थी वह वीर के ऊपर हाई वोल्टेज झटके के साथ अटैक कर देती है और वहां पर जो वीर था वह झटका खाने के बाद पर ज़मीन पर धराशायी हो जाता है और वीर के शरीर से बहुत तेज़ धुआं निकलता है। वीर को नीचे पड़ा हुआ देखकर जो ज़ीरो थी वह संभालने के लिए आती है, वहीं जो वीर था वह ज़मीन पर गिरा हुआ रोते हुए कहता है, यार सिल्वर फॉक्स तुम हमेशा मेरे साथ ऐसा क्यों करती हो, क्या तुम्हें शर्म नहीं आती? इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है और अब हम देखते हैं कि वीर फाउंटेन ऑफ ब्लड के एरिया में चला जाता है और वीर के साथ एक बंदा और था जिसने वीर को एक सुपर एलियन को मारने के लिए हायर किया था और वीर उस सुपर एलियन को मारने के लिए चला जाता है। और जो वीर के साथ वाला जो बंदा था वह अपने सामने की तरफ उंगली करता हुआ कहता है, हमारा प्लान यह है कि तुम जाकर उस एलियन को घायल करोगे और जब वह घायल हो जाएगा तो हम चारों मिलकर उस एलियन को घेर लेंगे और उसे किल कर लेंगे, ठीक है ना। इतनी बात सुनने के बाद में वीर अपनी गर्दन हाँ में हिलाते हैं, हाँ मैं समझ गया, यही योजना है ना।
आप इसे चेंज नहीं करना चाहते ना? यह कहने के बाद में जो वीर था वह अपने सी ऑफ़ सोल से होली एंजल को उस एलियन की तरफ़ भेज देता है। इधर जब होली एंजल एलियन की तरफ़ बढ़ रही थी तो उसी वक्त वीर के पास बैठा हुआ बंदा वहाँ से गायब होता हुआ सभी से कहता है, जल्दी से यहाँ से तितर बितर हो जाओ और सब लोग छिप जाओ। वीर अपने पास वाले बंदे की बात को सुनने के बाद में कहता है अच्छा हमें छुपना भी था क्या, है? वीर ऐसा कहने के बाद में अपने आसपास इधर उधर देखने लगता है, लेकिन यहाँ पर वीर को एक भी आदमी नज़र नहीं आता है। तो वीर अपने आप से चिल्लाते हुए और उन सभी लोगों से कहता है, क्या तुम लोग सच में छुप गए? मुझे बताते सही कि छुपना भी था। और इतना कहने के बाद में वीर अपने दांत पीसता हुआ कहता है, मुझे पता था यह लोग अब बिल्कुल भी सामने नहीं आएँगे। वह सोच रहे हैं कि जब एलियन पूरी तरीके से घायल हो जाएगा और वह लास्ट मोमेंट पर सामने आएँगे और डायरेक्ट ही एलियन के ऊपर अटैक कर देंगे। वीर ऐसा दांत पीसते हुए अपने मन में सोचता है और फिर वीर जो था वह इन सब बातों से अपना ध्यान हटाता है और अपना पूरा ध्यान फाइट के ऊपर ले जाता है, जहाँ पर जो होली एंजल थी वह अपने सामने वाले एलियन से फाइट कर रही थी। उसी वक्त जो वीर था वह अपने प्रोफेसर मंत्रा की मदद से एलियन की जो एनर्जी थी उसको सिमुलेट करने की कोशिश करता है और वीर को यहाँ पर पता चलता है कि जो सुपर एलियन या पहली पीढ़ी का सुपर एलियन है और यहाँ पर यह जो एलियन है इसकी जो एनर्जी है बिल्कुल भी प्योर नहीं है और यह वीर को धुंधली धुंधली नज़र आ रही थी, जिसकी वजह से वीर को यह पहली पीढ़ी का लग रहा था। थोड़ी देर फाइट करने के बाद में जो होली एंजल थी, वह इस एलियन को पूरी तरीके से घायल कर लेती है और वीर एलियन को घायल होता हुआ देखता है तो वीर अपने मन में सोचने लगता है, यार ये सब कुछ इतना आसान क्यों लग रहा है? यहाँ पर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ चल रही है मेरे भाई। वीर ऐसा मन में सोच रहा था। वहीं हम देखते हैं कि दूसरी तरफ़ वीर को जिन लोगों ने हायर किया था, वह माइक्रोस्कोप की मदद से होली एंजल और ब्लैक भेड़िए की फाइट को देखते हैं और कहते हैं, यार ये कितनी ज़्यादा अद्भुत है, ऐसा सुपर एलियन तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होने वाला है। इसके अलावा हमने इस ब्लैक भेड़िए के ऊपर कई बार अटैक किया, लेकिन हम इसे कभी भी नहीं हरा पाए। लेकिन इस बार जो वह वीर था, इसके एक पालतू एलियन ने इसे बहुत ही ज़्यादा आसानी से घायल कर दिया है। जब ये सभी लोग ऐसा सोच रहे थे, उसी वक्त हम वीर को देखते हैं जो ब्लैक बेडी की तरफ़ देखता हुआ वीर मनी मन में सोचता है, जहाँ तक मुझे पता है ब्लैक बेडी बहुत ही ज़्यादा चालाक होते हैं और जो यह ब्लैक भेड़िया है, यह जानता है कि होली एंजल से यह नहीं जीत सकता है तो फिर इसे यहाँ से भाग जाना चाहिए था। लेकिन यह फाउंटेन ऑफ़ ब्लड के एरिया को छोड़कर नहीं जा रहा है, बल्कि यहीं का यहीं रह रहा है। क्या यहाँ पर कुछ गड़बड़ होने वाली है? ऐसा सोचने के बाद में जो वीर था वह अपने सामने वाले पहाड़ को देखता है और फिर इस पहाड़ को स्कैन करने लगता है। तो वीर को यहाँ पर पता चलता है कि इस पहाड़ के पीछे एक बहुत बड़ा और भयानक एलियन है, जिससे कि जो ओरा है वो इतना पावरफुल है कि जिससे कोई नॉर्मल सुपर एलियन तो फाइट भी नहीं कर सकता है। जब वीर ऐसा सोच रहा था तो उसी वक्त वीर को एहसास होता है कि वह जो पावरफुल एलियन है वह इस वक्त वीर को बहुत ध्यान से ऑब्जर्व कर रहा है और वह वीर की हर हरकत को बहुत ही ध्यान से देख रहा है। ये सब सोचने के बाद में वीर सोचता है कि अरे जाओ परिवार इतना बेवकूफ़ कैसे हो सकता है कि इस पावरफुल जगह को अपने कब्जे में लेना चाहता है? क्या वो सब बेवकूफ़ हो हैं? जो क्या उनको लगता है कि वह इस एलियन को छेड़कर जीवित रह सकते हैं इस जगह पर? बिल्कुल भी नहीं। वीर इन सब बातों को सोचने के बाद में पसीने से तरबितर हो जाता है और फिर वीर को एहसास होता है कि अब उसे यहाँ से निकल जाना चाहिए और ऐसा सोचने के बाद में जो वीर था वह मन में सोचने लगता है कि जाओ परिवार का अब यहाँ पर क्या होगा, क्या हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए, क्या उसे यहाँ से उन्हें साथ लेकर जाना चाहिए या नहीं। ऐसा सोचने के बाद में वीर फैसला करता है कि उन्हें अपने हिसाब से छोड़ देना चाहिए और जब वह यहाँ से निकल जाएगा तो बाद में दे, देखता रहेगा कि क्या करना है क्या नहीं करना, उन्हें क्या जवाब देना है क्या नहीं देना, पहले अपनी जान बचाओ बाद में दूसरों की चिंता करो। वीर यह फैसला करने के बाद में फटाफट से अवनी के पास जाता है और जो वीर था वह अवनी से कहते हैं, अवनी अगर तुम्हें यहाँ पर कुछ भी गड़बड़ नजर आती है तो तुम्हें यहाँ से तुरंत भाग जाना चाहिए और तुम्हें यह सब कुछ चिंता करने की जरूरत नहीं कि यहाँ पर क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, पहले अपनी जान बचाओ। वीर की बात सुनने के बाद में जो अवनी थी वह अपनी गर्दन हाँ में हिलाती हैं और फिर जो अवनी थी वह वीर से कहते हैं, क्या तुम्हें यहाँ पर कुछ गड़बड़ नजर आ रहा है? तो वीर कहता है, हाँ मुझे यहाँ पर कुछ गड़बड़ नजर आ रहा है। तभी हम देखते हैं कि जो होली एंजल थी वह बहुत ही स्पीड से अपने सामने वाले ब्लैक भेड़िए के ऊपर अटैक करने के लिए चली जाती है और जो वह होली एंजल थी वह ब्लैक भेड़िए के गले पर कट लगा देती है और नीचे उतर जाती है और यहाँ पर जो ब्लैक भेड़िया था वह घायल हो जाता है। उसी वक्त हम देखते हैं कि जो बंदा अभी तक छुपा हुआ था एकदम से ही वीर और अवनी के पास आ जाता है और फिर ये जो बंदा था यह वीर से कहता है, वीर तुम अपने पेट डेविल सोल से कहो कि तुम इस ब्लैक भेड़िए के ऊपर फटाफट से ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके उतने ज़्यादा अटैक करो और उसे घायल कर दो। यह बात सुनकर वीर भड़कता हुआ कहता है, क्या तुम्हें यह कुत्ती का बच्चा या बिल्ली का बच्चा नजर आ रहा है जिसे एक दो मारेंगे तो यह बच जाएगा? यह है एक सुपर एलियन है बेवकूफ, इसे इतनी आसानी से नहीं हराया जा सकता है। वीर ऐसा कहकर शांत होने के बाद में फटाफट से होली एंजल को ऑर्डर देता है, होली एंजल ऐसा करो तुम मुझ पर अच्छे से अटैक करो। और होली एंजल यह ऑर्डर सुनने के बाद में जो थी वह ब्लैक भेड़िए के ऊपर एक पावरफुल अटैक करती है जो सीधे ही जाकर उसकी गर्दन पर लगता है और जो वह ब्लैक भेड़िया था वह जोर से चिल्लाता है और उसके गले से खून आने लगता है। जैसे यह ब्लैक भेड़िया घायल होता है तो उसी वक्त जो बुढ़ा था यह एकदम से एक्साइटेड हो जाता है और वीर को पीछे की तरफ धकेलता हुआ कहता है, वीर तुम अपने समझौते को मत भूलना और तुम फटाफट से अपनी डेविल सोल को पीछे लो और अब हम देख लेंगे इसे इसे किस तरीके से मारना है किस तरीके से नहीं। यह अधेड़ उम्र का जो बंदा था ऐसा कहने के बाद में फटाफट से ब्लैक बेडी की तरफ दौड़ने लगता है। वहीं जो वीर था वह अपनी होली एंजल को अपनी सी ऑफ सोल में ले लेता है और दूसरी तरफ वह ब्लैक बेडी के ऊपर अधेड़ उम्र के जितने भी आदमी थे वह सभी के सभी एक साथ अटैक कर देते हैं, लेकिन इनके जो हथियार थे वह इतने ज़्यादा पावरफुल नहीं थे जिसकी वजह से यह जो ब्लैक बेडिया था वह इनके अटैकों से खड़ा हो जाता है मार खाते हुए। और वहीं जो वह अधेड़ उम्र का बंदा जब अटैक करने के लिए आता है चिल्लाते हुए कि मैं तुम्हें मार डालूंगा राक्षस, तो उसी वक्त हम देखते हैं कि जो ब्लैक बेडिया था यह छलांग मारते हुए इन सब के बीच में से बहुत ही आसानी से बाहर निकल जाता है।
जब वह जो ब्लैक भेड़िया वहाँ से निकल रहा था तो उसी वक्त अधेड़ उम्र का आदमी चिल्लाते हुए कहता है, जल्दी करो, इसे पकड़ो, इसे भागने मत दो। वहीं दूसरी तरफ़ इस बुढ़े के साथ आए हुए आदमी एकदम से कहते हैं, क्या तुमने वह आवाज़ सुनी? हमारे पीछे कुछ है, इस पहाड़ के अंदर कुछ है जो कि बहुत ही ज़्यादा भयानक है। जैसे यह बंदा यह कहता है तभी हम देखते हैं पहाड़ के अंदर से एक बहुत बड़ी जो थी मांदल टाइप एलियन उस पहाड़ के अंदर से बाहर निकलता है और वह जो एलियन था वह बहुत ही स्पीड से बुढ़े के आदमियों की तरफ़ आता है। तो उसी वक्त यह जो अधेड़ उम्र का जो बंदा था यह वीर से कहता है, वीर जल्दी करो और अपने पालतू एलियन को इसे रोकने के लिए भेजो। इस बात को सुनकर जो वीर था वह चिल्लाते हुए कहते, अब बेवकूफ़ मरना है क्या, जल्दी करो और यहाँ से भागो, निकलो यहाँ से। और जो वीर था यह कहते हुए अवनी का हाथ पकड़ते वहाँ से बहुत ही तेज स्पीड से निकलता है। और इसके बाद में हम देखते हैं कि जो यह एलियन यह बहुत ही स्पीड से उस अधेड़ उम्र के आदमी के पीछे जाने लगता है। तो उसी वक्त हम देखते हैं कि वह जो अधेड़ उम्र का बंदा था वह वीर के ऊपर चिल्लाते हुए कहता है, क्या वीर तुम हमारा कॉन्ट्रैक्ट भूल गए? क्या तुमने हमें से वादा नहीं किया था कि तुम हमारी जान बचाओगे? तो तुम ऐसा क्यों नहीं कर रहे हो? वीर यह बात सुनकर फटाफट से उस अधेड़ उम्र के बंदे से कहता है, मैंने तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट बिल्कुल भी नहीं तोड़ा है, मैंने तुम्हें केवल एक एलियन से बचाने के लिए ही कॉन्ट्रैक्ट किया था और जो मैंने कर दिया है, मैंने दो एलियनों से बचाने के लिए नहीं किया था। तो इसके थोड़ी देर बाद का सीन देखते हैं जहाँ पर यह जो एलियन था यह फिर से मुड़कर फिर से अपनी गुफा की तरफ आने लगता है। और वही हम देखते हैं कि जो वह बूढ़ा था, अब इसका नाम हम नटवर लाल रख देते हैं, जो अपने आप को एक पेड़ के सहारे से टिकाता हुआ कहता है, क्या वह एलियन अब हमारा पीछा नहीं कर रहा है? क्या उसने हमारी जान बख्श दी? ये तो अच्छा हुआ कि वह अब यहाँ पर नहीं आ रहा है। वहीं दूसरी तरफ हम वीर को देखते हैं जो अब उस एलियन से बहुत दूर आ गया था और आने के बाद में जो वीर था वह अपने मन में सोचने लगता है, इस जगह पर तो जितेश अंकल बहुत ही ज़्यादा काम आते हैं, किसी भी एलियन को अपनी तरफ आकर्षित करने में कितना ज़्यादा मजा आता है उनको। वीर ऐसा सोच रहा था तभी वीर को अचानक से कुछ याद आता है और फटाफट से बहुत ही तेज स्पीड से भागने लगता है। वीर को भागता हुआ देखकर जो अवनीत है वह वीर से कहते हैं, वीर तुम कहाँ जा रहे हो इस वक्त? उस दिशा में तो एलियन है ना, वहाँ पे क्यों जा रहे हो? तो भाई लोगों इसी के साथ मैं आप लोगों को बता दूं कि यह जो एपिसोड है यहीं पर खत्म हो गए हैं। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन ऑन कर लेना, ठीक है ना। और अगला एपिसोड थोड़ी देर में आ जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि वीर को हायर करने वाले बंदों के ऊपर एक एलियन पीछे पड़ जाता है और एलियन को देखने के बाद में जो वीर था वह भी अपनी जान बचाकर उस जगह से भाग जाता है। थोड़ी देर पीछा करने के बाद में यह जो एलियन था यह फिर से अपनी गुफा की तरफ आने लगता है और जो वीर को हायर करने वाले बंदे थे वह कुछ जगह पर आराम करते हैं और फिर कहते हैं क्या वह अभी भी हमारा पीछा करे। वहीं हम दूसरी तरफ वीर को देखते हैं जो एकदम से दौड़ने लगता है और उसे कुछ याद आता है तो फटाफट से वीर उस जगह पर जाता है जहाँ से एलियन निकला था और उसके अंदर देखने लगता है। तो वीर को नज़र आता है और उसे देखने के बाद में वीर कहता है तो अब मुझे समझ में आया कि जब ब्लैक भेड़िए की फाइट होली एंजल से हो रही थी तो वह ब्लैक भेड़िया इतना घायल होने के बाद में भी यहाँ से भागने की हिम्मत क्यों नहीं कर रहा था? क्योंकि यहाँ पर इस गुफा के अंदर जीनो एसेंस था, जिसे देखने के बाद में वीर भी खुश हो जाता है और फटाफट से गुफा के अंदर जाने के बाद में उस जीनो एसेंस को अपने हाथ में लेता हुआ वीर कहता है, यार ये तो बहुत ही बढ़िया हुआ कि मेरे पास अब एक जीनो एसेंस है, अब मैं डायरेक्टली सुपर जीन बढ़ा सकता हूँ और इस जीनो एसेंस को सीधा भी खाया जा सकता है। ये तो और भी मज़ेदार चीज़ है। और जब वीर जीनो एसेंस हासिल करने के बाद में चुपचाप यहाँ से निकल रहा तो, तो उसी वक्त नटवर लाल का जो साथी था वह वीर से कहता है वीर तुम कहाँ जा रहे हो? हमारी मदद करो और तुम अपने हाथ में क्या छुपाए हुए हो? क्या मुझे दिखा नहीं सकते हो और इधर मुड़ो। नटवर लाल के साथी ने इतना कहा ही था कि इतने में ही वह जो एलियन था वह फिर से उनके ऊपर अटैक करने के लिए आ जाता है। एलियन को अपनी तरफ़ आता हुआ देखकर नटवर लाल अपने साथी से कहता है, तुमने क्या किया? उसे अपनी तरफ़ कैसे आकर्षित किया? नटवर लाल की बात को सुनने के बाद में जो चश्मिश था यह नटवर लाल से कहता है, मैंने तो कुछ भी नहीं किया, वह खुद का खुद ही अब मेरी तरफ़ आया है। चश्मिश ऐसा कहने के बाद में वीर की तरफ़ उंगली करता हुआ कहता है, ये ज़रूर वीर ने किया होगा, नहीं तो वह यहाँ से क्यों भागता और उतनी जल्दी क्यों करता यहाँ से भागने की? चश्मिश की बात को सुनने के बाद में ये जो नटवर लाल था, यह वीर के ऊपर दांत पीसते हुए कहता है, वीर, तुमने हमारे साथ धोखा किया है, तुम सच में धोखेबाज हो। वहीं इन सबसे कुछ दूरी पर हम अवनी को देखते हैं, जो एलियन से बचने के लिए भाग रही थी। तभी अचानक हम देखते हैं कि अवनी की कमर के पास एक हाथ आता है और अवनी को पकड़कर आसमान की तरफ़ ले जाता है और यह और कोई नहीं होता है बल्कि वीर होता है, जिसके एक हाथ में तो अवनी लटकी हुई थी और दूसरे हाथ में जीनो एसेंस था। वीर को भागता हुआ देखकर नीचे से नटवरलाल चिल्लाता हुआ कहता है, धोखेबाज कहाँ जा रहे हो, रुको। जैसे ही वीर थोड़ी दूर आसमान में उड़ता है तो वह देखता है कि पीछे जो एलियन था वह भी आसमान में उड़ गया है और उसे उड़ता हुआ देखकर जो वीर था वह हैरान हो जाता है। और फिर इसके बाद में वीर फटाफट से नीचे उतरता है और अवनी को भी नीचे उतार देता है और नीचे उतारने के बाद में वीर अवनी से कहता है, तुम यहाँ से निकल जाओ और मैं उसका ध्यान भटकाता हूँ और मेरी तरफ़ आकर्षित करता हूँ। और इतना कहने के बाद में जो वीर था वह वहाँ से निकल जाता है और अवनी खड़ी होते हुए वहाँ से उसे भागता हुआ देखती है। और इधर जो वीर था वह एलियन से बचने के लिए बहुत ही स्पीड में भाग रहा था। साथ ही भागते हुए वीर अपने मन में सोचता है, अगर मैं अवनी के साथ भागता तो मुझे लगता है कि यह जो एलियन है मुझे पकड़ लेता है, लेकिन अब शायद मुझे लगता है कि मैं इससे बच सकता हूँ और इससे बचने का कोई रास्ता ढूंढ सकता हूँ अकेले तो। और यह सोचने के बाद में वीर अपने दांत पीसता हुआ अपनी स्पीड को बढ़ा लेता है और अपने आप से कहता है, नहीं, मुझे यह अंडा बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से मिला है, मतलब ये जीनो एसेंस से बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से मिला है, मैं इसे इतनी आसानी से नहीं छोड़ सकता हूँ। इतना कहने के बाद में जो वीर था वह जल्दी से होली एंजल को बुला लेता है और अपने लिए थोड़ा सा टाइम खरीदने के लिए होली एंजल को उसके ऊपर अटैक करने के लिए कहता है। और जो होली एंजल थी फटाफट से बाहर आने के बाद में इस एलियन के ऊपर अटैक कर देती है, लेकिन यहाँ पर होली एंजल के अटैक का बहुत ही आसानी से यह एलियन पकड़ लेता है और रोक लेता है। अपने दांतों के बीच में उसकी तलवार को ऐसे पकड़ता है जैसे यह कुछ भी नहीं है। होली एंजल के अटैक से एलियन को बचता हुआ देखकर वीर समझ जाता है कि एलियन के सामने होली एंजल कुछ भी नहीं है, वह ज़्यादा देर तक इस एलियन को नहीं रोक सकती है। और वीर इसी तरीके से कुछ दिन दौड़ने के बाद में जो था वह थाउज़ेंड माउंटेन के पास पहुँच जाता है और वह अभी भी एलियन से बचने के लिए दौड़ रहा था और जो वीर था तभी वीर के मन में ख्याल आता है, यार मैं अब इस तरीके से ज़्यादा देर तक नहीं दौड़ सकता हूँ, मुझे जल्दी करना होगा और इस जीनो एसेंस को ज़्यादा समय तक खुली जगह पर नहीं रखना होगा। अगर यह इसी तरीके से बाहर रहा तो यह ज़रूरी डैमेज हो जाएगा और यह किसी भी काम का नहीं रहेगा। ऐसा सोचने के बाद में वीर अचानक से दौड़ता हुआ रुक जाता है और जीनो एसेंस को अपने हाथ में पकड़े हुए ही ऐसा लगता है जैसे ये फेंकते हुए कहता है, मुझे यह जीनो एसेंस नहीं चाहिए, तुम इसे अपने पास रख लो। वीर ऐसा बोलने के बाद में पीछे मुड़कर देखता है। अब हम थोड़ी देर बाद का सीन देखते हैं जहाँ पर जो अब वीर था वह एक पहाड़ी के ऊपर चढ़ गया था और वहाँ पर चढ़ने के बाद में ऊपर से वीर नीचे देखता है तो वह नीचे वाले एलियन से कहता है, क्या तुम्हें ऊपर आने से डर लगता है, मुझे बताओ। वीर के यह बोलने के बावजूद भी जब एल्डेरान जो एलियन था यह पहाड़ पर नहीं चढ़ता है तो वीर हैरान हो जाता है और अपने प्रोफेसर मंत्रा का यूज़ करता है और इस पहाड़ को स्कैन करते हुए मन में सोचता है, यार ये इस पहाड़ पर इतना बड़ा एल्डेरान भी चढ़ने की हिम्मत नहीं कर रहा है, यहाँ पर क्या कुछ गड़बड़ है। यह सोचकर वीर अपनी आँखें खोलते हैं और अपने सामने वाले पत्थर को बहुत ही ध्यान से देखते हैं और उसे छूता है तो वीर को एहसास होता है कि यह बिल्कुल पत्थर ही है, यह बिल्कुल भी जीवित नहीं लगता है। और फिर जो वीर था वह अपने आसपास की सभी चट्टानों को देखता है तो उसे पता चलता है कि यहाँ की जितनी भी चट्टानें उनका रंग नीला है और यहाँ पर एक भी घास का तिनका नहीं है। ऐसा सोचने के बाद में जो वीर था वह इस जगह को एक्सप्लोर करने लगता है। साथ ही वीर के मन में ख्याल आता है कि जिज्ञासा के चक्कर में मैं इस जगह पर फंस नहीं जाता हूँ और मेरे साथ कुछ उल्टा सुल्टा नहीं हो जाता है। और ऐसा सोचता हुआ जब वीर आगे बढ़ रहा था तो वह नीचे देखता है कि कि नीचे एल्डेरान अभी भी वीर का पीछा कर रहा है और उसे देखने के बाद में वीर अपने मन में कहता है, यार लगता है यह एल्डेरान इस जीनो एसेंस का पीछा नहीं छोड़ेगा और मैं यहाँ से नीचे नहीं उतर सकता और न ही इस थाउज़ेंड माउंटेन के ऊपर चढ़ सकता हूँ, मैं तो बहुत ही ज़्यादा बड़ी दुविधा में फंस गया हूँ। वीर ऐसा सोचने के बाद में फटाफट से एक चट्टान के पास जाता है और वहाँ पर जीनो एसेंस को रखते हुए कहता है, तुम अपने जीनो एसेंस को वापस ले लो, मुझे नहीं चाहिए ये, ले लो तुम तो इसे अपने आप अपने पास ले लो, मुझे नहीं चाहिए ये। वीर जैसे ही जीनो एसेंस को वहां पर रखकर दूर जाता है तो हम देखते हैं कि वो नीचे वाला जो एलियन था वह फटाफट से उस पूरी चट्टान को ही तोड़ देता है और जीनो एसेंस को नीचे अपने पास ले लेता है। लेकिन फिर भी यह जो एलियन था यह फिर भी वीर का पीछा नहीं छोड़ता है और वीर समझ जाता है कि यह अंडा लेने के बावजूद भी उसका पीछा करने वाला है और उसके साथ फाइट करने वाला है। जब वीर यह सोचकर हैरान था तो उसी वक्त हम देखते हैं कि थाउजेंड माउंटेन की चोटी के ऊपर एक घंटी बजने की आवाज़ आती है, जिसे सुनकर वीर बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाता है और ऊपर की तरफ देखता हुआ कहता है, यार इस जगह पर घंटी बजने की आवाज़ कहाँ से आ गई। घंटी की आवाज़ की वजह से जो वीर था उसका जो ओरा था वह पूरी तरीके से उस ओरे का फ्लो बिगड़ जाता है और जिसकी वजह से वीर का दिल जो था वह बेचैन हो जाता है और वीर अपने सीने पर हाथ रख लेता है। इसके बाद में वीर वीर नीचे बैठता है और अपने प्रोफेसर मंत्रा का यूज़ कर कर इस जगह को स्कैन करने की कोशिश करता है।
स्कैन।
करने के बावजूद भी वीर को कुछ पता नहीं लगता है तो वीर खड़ा हो जाता है और अपने आप से कहता है, क्या ऐसा हो सकता है कि इस घंटे की वजह से मेरा ओरा डिस्टर्ब हो रहा है और मैं ठीक से स्कैन नहीं कर पा रहा हूँ और इसी के साथ ये एपिसोड भी ख़त्म हो जाता है। तो बताओ आप लोगों को यह एपिसोड कैसा लगा। अगर आपको एपिसोड पसंद आ रहा है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ऑन कर लेना और कमेंट करना, कमेंट कर कर बताना कि आज का एपिसोड आपको कैसा लगा। साथ ही अगर कोई सजेशन देना चाहे तो वो भी दे सकता है, क्या मैं कौन सी चीज़ इंप्रूव करूँ अपने आप में। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि जो माउंटेन था उस पे से एक बहुत ही ज़ोरदार आवाज़ आती है, जिस आवाज़ को सुनने के बाद में जो वीर था उसका ध्यान उस माउंटेन की तरफ चला जाता है। तभी हम देखते हैं कि जो माउंटेन था उसके चारों तरफ बहुत बड़ी बड़ी स्वर्ग वेव निकलती है। उसे देखने के बाद में जो वीर था वह इस माउंटेन के बारे में सोचने लगता है और कहता है, यार मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि इस माउंटेन पर आखिरकार घंटे की आवाज़ कहाँ से आ रही है। और यह सोचने के बाद में जो वीर था वह माउंटेन के ऊपर चढ़ने के लिए चला जाता है और जैसे ही वह ऊपर देखता है तो वहाँ की सीनरी को देखने के बाद में जो वीर था उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती हैं और सामने की जगह को देखता हुआ वीर कहता है, यार यहाँ पर आत्माएं रहती है या फिर इंसान, यहाँ पर इस शेल्टर की हालत ऐसा कौन कर सकता है, यहाँ पर तो बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा है और यहाँ पर तो ब्लड स्केल जो एलियन था वह भी यहाँ आने की हिम्मत नहीं कर रहा है। ऐसा बोलता हुआ जो वीर था वह अपने आसपास के ब्लू शेल्टर को बहुत ही ध्यान से देखता है, जो पूरी तरीके से अब नष्ट होने की कगार पर था और पूरा का पूरा खंडरों में बदल चुका था। और जब वीर ब्लू शेल्टर से नीचे की तरफ देखता है तो वीर हैरान हो जाता है और वीर अपने आप से नीचे की तरफ देखता हुआ कहता है, मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि यह जो ब्लड स्केल सुपर एलियन ऊपर आने की हिम्मत कर रहा है। मुझे लगता है कि इसे पता चल गया है कि यहाँ पर कोई नहीं है और इसके बारे में पता लगते हैं यह मुझ पर अटैक करने के लिए ऊपर आ रहा है। ऐसा सोचने के बाद में जो वीर था वह फटाफट से शेल्टर के अंदर भागता हुआ वीर मन में सोचने लगता है, मुझे जल्दी करनी होगी और इस शेल्टर के अंदर टेलीपोर्ट डिवाइस ढूंढना होगा। अगर टेलीपोर्ट डिवाइस ठीक होगा तो मैं यहाँ से बचकर निकल सकता हूँ। ऐसा सोचने के बाद में जो वीर था वह फटाफट से शेल्टर के अंदर चला जाता है और शेल्टर के अंदर आने के बाद में वीर को पता चलता है कि इतना बड़ा जो शेल्टर है इसके अंदर एक भी इंसान नहीं है, ना ही यहाँ एक भी स्पिरिट है। यह पूरा का पूरा शेल्टर पूरी तरीके से खाली नजर आ रहा है। वहीं नीचे की तरफ हम देखते हैं कि ब्लड स्केल एलियन जो था वह अभी भी वीर का पीछा कर रहा था। उसे अपना पीछा करते हुए देखकर वीर वीर अपने आप से कहता है, यार ये अभी भी मेरा पीछा क्यों कर रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा। ऐसा बोलने के बाद में जो वीर था वह फटाफट से होली एंजल को बुला लेता है और जो वीर था वह होली एंजल को अपना जीनो एसेंस देता हुआ कहता है, जाओ होली एंजल और ब्लड स्केल सुपर एलियन का ध्यान मेरे ऊपर से हटाने में मेरी मदद करो। ऐसा कहने के बाद में जो होली एंजल थी वह ब्लड स्केल सुपर एलियन की तरफ़ चली जाती है और इसके बाद में जो होली एंजल थी वह ब्लड स्केल सुपर एलियन को अपनी ओर आकर्षित करके आसमान में उड़ाकर ले जाती है। यह सब कुछ देखकर वीर कहता है, हंस, अब मेरा एक काम तो हो गया है, अब मुझे बस इस जगह को पूरी तरीके से एक्सप्लोर करना है और देखना है यहाँ पर क्या चीज़ें हैं या क्या नहीं है। ऐसा बोलने के बाद में जो वीर था वह अपना टेलीपोर्ट डिवाइस ढूंढते हुए कहता है, यार इस जगह पर टूट फूट भी इतनी है कि मैं आखिरकार इस जगह पर टेलीपोर्ट डिवाइस कैसे ढूंढूँगा और यहाँ से कैसे भागूँगा। वीर ऐसा सोचता हुआ थोड़ी देर आगे घूमता है और इधर उधर घूमते हुए जब वीर एक जगह पर जाकर रुकता है तो वह अपने आप से कहता है, यार ये चीज़ क्या है? हाँ और ऐसा बोलने के बाद में वीर फटाफट से एक बहुत बड़े घंटे के पास पहुँच जाता है, जो कि ब्लू कलर का था और जो वीर था वह इस घंटे को हाथ लगाकर छूता है और देखते हैं यार इसमें कुछ स्पेशल है। तभी वीर अपने हाथ में उस जगह को छूता हुआ कहता है, यार ये घंटी कई दिनों से नहीं बजी है। और जो वीर था वह इस घंटे के ऊपर लगी हुई धूल को अपनी उंगलियों में लेते हुए ऐसा कहता है। इसके बाद में जो वीर था वह अपने वाले डेविल सोल को बुलाता है और आसमान में उड़ता हुआ इस जगह का जायजा लेते हुए कहता है, यार ऐसा लगता है कि इस जगह पर और भी कई अधिक वेल्स यानी घंटियाँ हो सकती हैं, लेकिन उनकी जगह मुझे पता नहीं है। तो शायद मुझे उन्हें ढूंढना चाहिए। ऐसा बोलने के बाद में जो वीर था वह इस जगह की सभी घंटियों को ढूँढने के लिए जाता है। तो वहीं वीर को घंटियों को ढूंढते समय एक कंकाल नज़र आता है। तो वीर उस कंकाल के पास चला जाता है और हड्डियों के ढांचे के पास उतरता हुआ कहता है, यार यहाँ पर कोई व्यक्ति तो है, शायद ये ज़िंदा या मर्दा, मुझे पता नहीं है। जैसे ही वीर उसके पास जाता है तो वीर के पंखों की हवा की वजह से जो वह कंकाल था उसकी राख हवा में उड़ जाती है और जो वीर था वह राख को हवा में उड़ता हुआ देखता है तो कहता है, यार पता नहीं है इंसान कितनी दिनों से मरा हुआ था जो मेरे पंखों की हवा से ही पूरी तरीके से धूल में बदल गया है। और इस चीज को देखने के बाद में जो वीर था वह अपने सी ऑफ़ सोल से क्रिस्टल आर्मर को बुलाते हुए कहता है, यार इस जगह पर बहुत ही ज्यादा खतरा हो सकता है, इसलिए मुझे यहाँ पर संभल कर रहना होगा। ऐसा सोचने के बाद में वीर बहुत ही सावधानी से उस जगह पर घूमता है तो वीर को पता चलता है कि यह एक ह्यूमन शेल्टर था। साथ ही यहाँ पर वीर को लगता है कि यह जो शेल्टर है इस शेल्टर के ऊपर बहुत ही बुरा भयानक हमला हुआ होगा, जिसकी वजह से यहाँ पर रहने वाले जितने भी ह्यूमन थे वो पूरी की पूरी तरीके से खत्म हो गए हैं। और जहाँ तक मुझे लगता है ये सब कुछ और कोई नहीं बल्कि स्पिरिट्स ही ऐसा कर सकती हैं। वीर ऐसा सोचता हुआ आगे बढ़ रहा था तो उसी वक्त एक बहुत ही खतरनाक घंटे की आवाज़ आती है, जिसकी वजह से वीर के कदम वहीं के वहीं लड़खड़ा जाते हैं और उस आवाज़ को सुनने के बाद में वीर के हाथ ऑटोमेटिक अपने कानों तक पहुँच जाते हैं और वीर के मुँह से चीख निकल जाती है कि यह किस तरीके की भयानक आवाज़ है और यह आवाज़ कहीं दूसरी जगह से नहीं बल्कि उसी ब्लू कलर के घंटे के अंदर से आ रही थी जो अभी अभी वीर ने जिस घंटे को हाथ लगाया था। और उस आवाज़ को सुनने के बाद में जो रेड स्केल सुपर एलियन था, वह भी घबरा जाता है और वह भी पूरा शरीर कांपने लगता है। वहीं नीचे हम वीर को देखते हैं, जो उस घंटी की आवाज़ को सुनने के बाद में वीर के मुँह से खून की उल्टी होने लगती है और जो वीर था वह अपने आप को संभालते हुए फटाफट से प्रोफेसर मंत्रा का यूज़ करता है और अपने इस शरीर को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए एक एनर्जी को सिमुलेटेड करने लगता है, जिसकी वजह से जो वीर था उसकी जो मसल्स थी वो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाती है और उसकी नसें पूरे शरीर पर उभरने लगती है। ऐसे मानो जैसे कि वह वीर की शरीर को फाड़ कर बाहर निकलने वाली। वहीं हम आसमान में देखते हैं जहां पर ब्लड स्केल सुपर एलियन घंटे की आवाज़ से कांपने लगता है और जो होली एंजल थी वह अपने आप की रक्षा के लिए अपने चारों तरफ एक कवच बना लेती हैं। और दूसरी तरफ नीचे जमीन पर जो वीर था वह इस घंटे की आवाज़ को सुनने के बाद में वीर को ऐसा लगता है जैसे मानो उसका सिर फटने वाला हो और वह अपने शरीर को फटने से नहीं रोक पा रहा हो। और जो वीर था वह अपने आप को बचाने के लिए अपने सी ऑफ सोल से अभी गोडेस फाइट से मिली हुई जो डेविल सोल थी सुपर एलियन की उसे बुला लेता है, जो कि एक मॉन्स्टर टाइप थी जो रक्षा के लिए काफ़ी अच्छी थी, उसे बुला लेता है। जैसे वह डेविल सोल आती है तो वीर को चारों तरफ कवर कर लेती है और उसके अंदर ग्रीन जो ब्लू कलर का जो धुआं था उसे वीर पूरी तरीके से घिर जाता है। और ब्लू कलर की धुएं से गिरने के बाद में जो वीर था उसे घंटी की आवाज़ में थोड़ी कमी महसूस होती है और वीर थोड़ी सी राहत महसूस करता है। अब हम इसके थोड़ी देर बाद का सीन देखते हैं, जहां पर अब वीर की कंडीशन पहले से काफ़ी अच्छी हो जाती है और जो वीर था वह इस डेविल सोल को पाने के बाद में कहता है, मानना पड़ेगा कि गॉडेस फाइट में मिलने वाली हर चीज़ बहुमूल्य होती है और अब मुझे इस चीज़ से डर नहीं है। ऐसा कहने के बाद में जो वीर था वह अपनी आंखें बंद कर लेता है और अपने चारों तरफ की जो एनर्जी थी उसे महसूस करता हुआ कहता है, ब्लू नाइट एनर्जी जो है यह किसी भी एनर्जी का विरोध कर सकती है और इसलिए मुझे लगता है कि यह जो ब्लू नाइट एनर्जी है यह घंटी की आवाज़ को रोक पा रही है, तो इसका मतलब ये हो सकता है कि यह घंटी जो बज रही है यह घंटी किसी ना किसी प्रकार की एनर्जी का यूज कर रही है, जिसकी वजह से ही जो ब्लू नाइट एनर्जी है यह इस घंटी की आवाज़ को रोक पा रही है। वहीं वीर ये सब कुछ सोचकर ठीक से कुछ हुआ ही नहीं था, उससे पहले जो घंटी थी वह अपनी जगह से हिलती है और बहुत ही तेज स्पीड से वीर की तरफ आती है और वीर के ऊपर आने के बाद में वीर को एहसास होता है कि वह जो घंटी अभी वीर से बहुत दूर थी वह अचानक से उसके पास आ गई है और यह महसूस करने के बाद में वीर के मुंह से निकलता है, क्या इस घंटी की आंखें हैं जो यह फटाफट मेरे पास आ गए, ये कैसे संभव है? और इसी के साथ करते हैं इस वीडियो की एंडिंग। अगर आपको एपिसोड पसंद आ रहे हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, टेलीग्राम चैनल में जाकर ज्वाइन हो जाएं और व्हाट्सएप पर जाकर फॉलो कर लें। आपको सभी इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ है वहीं पर मिलेगी और सबसे पहले आपको वीडियो का पता भी व्हाट्सएप या टेलीग्राम पर मिल जाएगा कि कब अपलोड करूंगा कि कब नहीं करूंगा, ठीक है ना।
पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि जो वीर था वह ब्लू शेल्टर नाम के एक जगह पर पहुंच जाता है, जहां पर एक ब्लू कलर की जो घंटी थी वह होती है और यह घंटी जो थी यह वीर के ऊपर अटैक करने लगती है। यह देखकर जो वीर था वह हैरान हो जाता है और इस घंटी को देखने के बाद में हैरान होता हुआ वीर कहता है, क्या इस घंटी की आंखें हैं या क्या यह मुझे देख पा रही है? तभी अचानक यह घंटी वीर के ऊपर बहुत ही जोरदार तरीके से गिरती है, लेकिन जो वीर था वह इस घंटी के अटैक से बच जाता है और दूर जाकर गिरता है और गिरने के बाद में मुड़कर घंटी को देखता है जो फिर से आसमान में उड़ने लगती है और वह अपने अंदर से बड़ी बड़ी शॉक वेव बाहर निकालती है। और जो वीर था वह इन शॉक वेव को देखने के बाद में चिल्लाते हुए कहता है, तुम मेरे से दूर रहो, तुम मेरे पास क्या कर रही हो? वीर के इतने चिल्लाने के बाद में हम देखते हैं कि जो घंटी थी वह वीर से दूर चली जाती है और जो वीर था वह घंटी को दूर जाता हुआ देखता है तो कहता है, क्या यह जो घंटी है ह्यूमन लैंग्वेज को समझते हैं? इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है कि यह, यह हमारी लैंग्वेज को समझती है या नहीं समझती है, लेकिन यह इस वक्त मेरे से दूर चली गई है और यह मेरे लिए काफ़ी है। क्या मुझे वहाँ पर जाकर देखना चाहिए कि यह घंटी कहाँ गई है? क्या मैं वहाँ पर जाकर देखूँ? वीर ऐसा घंटी को जाता हुआ देखता है और मन में सोचता है। वीर घंटी को जाते हुए देखकर यह सोच रहा था तो उसी वक्त जो यह घंटी थी यह फटाफट से ब्लड स्केल के पास पहुंच जाती है और उसके ऊपर अटैक कर देती है और वहां पर बहुत ही खतरनाक शॉक वेव उत्पन्न करती है, जिससे बचने के लिए जो वह ब्लड स्केल था वह जोर जोर से घंटी को मारते हैं, जिसकी वजह से उस घंटी के अंदर से बहुत तेज और भारी भरकम शॉक वेव बाहर निकलती है, जिसकी वजह से वीर अपने कान बंद कर लेता है और इस आवाज़ को न सुनने की कोशिश करता है। और जो वीर था वह जोर से चिल्लाता हुआ कहता है, जितना हो सके उतना कम हिलो और उस घंटी को मारो मत। और अब हम सीधे ही इसके थोड़ी देर बाद का सीन देखते हैं, जहां पर अब ब्लड स्केल जो एलियन था वह हिलना डुलना कम कर देता है और वीर को लगता है मानो यह जो सुपर एलियन है यह धीरे धीरे मर चुका है। वीर ने इतना बोला ही था कि इतने में है जो घंटा था यह फटाफट से होली एंजल के ऊपर अटैक करने के लिए चला जाता है, जिसे देखकर वीर चिल्लाते हुए कहता है, ये कैसे संभव है, यह होली एंजल के ऊपर क्यों अटैक करने के लिए जा रहा है? होली एंजल अपने ऊपर अटैक होता हुआ देखकर कहती, अच्छा तो ये बात है, तुम मेरे ऊपर अटैक करने के लिए आ रहे हो तो आओ मेरे पास, दिखाती हूँ तुम्हें। इतना बोलने के बाद में होली एंजल जो थी वह अपनी तलवार को निकाल लेती है और घंटी को अपनी तलवार से बहुत ही जोर से मारती है, जिसकी वजह से ये जो घंटी थी यह बहुत ही तेज आवाज़ करती है और इस घंटी की शॉक वेव से जो होली एंजल थी वह ज़मीन पर जाकर गिर जाती है और जो यह घंटी थी यह होली एंजल को कैद करने के लिए उसके ऊपर चली जाती है। यह देखकर वीर जोर से चिल्लाता हुआ कहता है, होली एंजल जल्दी करो और मेरे सी ऑफ सोल में वापस आ जाओ। और इतने में हम देखते हैं कि जो होली एंजल थी वह वीर के सी ऑफ सोल में वापस आ जाती है और वहीं जो घंटी थी वह जमीन में जोर से पड़ने की वजह से वहीं की वहीं धस जाती है। होली एंजल को अपने सी ऑफ सोल में लेने के बाद में जो वीर था वह मन में सोचने लगता है, ये बहुत बढ़िया हुआ कि मैंने फटाफट से होली एंजल को अपने सी ऑफ़ सोल में वापस ले लिया, नहीं तो अभी होली एंजल इस दुनिया से चली जाती। वीर इतना बोलकर खुश हो ही रहा था तो इतने में उसकी आँखें सामने की तरफ़ देखकर फटी की फटी रह जाती है, क्योंकि यहाँ पर यह जो घंटी थी यह वीर के ऊपर अटैक करने के लिए आ जाती है, जिसे देखने के बाद में जो वीर था वह ज़ोर से चिल्लाता हुआ कहता है, क्या यह मेरा पीछा कर रहा है? क्या यह मुझ पर अटैक करना चाहता है? लेकिन जो वीर था वह इस अटैक से बचने के लिए ज़मीन पर पैर मारकर आसमान में उड़ जाता है और यहाँ पर जो ये वीर था वह इस घंटी के अटैक से बच जाता है और आसमान में उड़ते हुए ही जो वीर था वह कहता है, क्या यह घंटी मुझे पकड़ने के लिए नहीं आ रही थी? इसके बाद में जो वीर था वह अपना पसीना पोंछता हुआ कहता है, यार इसने मेरे ऊपर एक बार अटैक किया और एक बार अटैक करने के बाद में यह मुझ पर अटैक करने के लिए दोबारा नहीं आया। क्या इसका मतलब ये हो सकता है कि इसे पता है कि यह मुझ पर अटैक नहीं कर सकता है और यह मुझे नहीं पकड़ सकता है, यह केवल एक फिक्स टाइम पर ही अटैक करता है। ऐसा सोचने के बाद में जो वीर था वह ब्लड स्केल के पास जाता है तो उसे चेक करता है तो वीर को पता चलता है कि ब्लड स्केल की पूरी एनर्जी को इस घंटी ने अवशोषित कर लिया है और यहाँ पर अब ब्लड स्केल पूरी तरीके से राख के ढेर के सिवा कुछ भी नहीं बचा है। जब वीर ये सब कुछ सोचकर एनालाइज कर रहा था तो उसी वक्त वीर का माथा ठनकता है और वीर को एहसास होता है कि यह घंटी कोई नॉर्मल घंटी नहीं है, बल्कि यह एक सुपर एलियन है। और तभी जो वीर था वह घंटी की तरफ़ देखने लगता है और घंटी की तरफ़ देखता हुआ कहता है, अगर मैं इस घंटी को यानी इस सुपर एलियन को किल कर देता हूँ तो मुझे इसके अंदर से किस प्रकार की डेविल सोल मिलेगी? हाँ, ऐसा घंटी को देखते हुए वीर सोचता है। इस घंटी का होली एंजल के ऊपर ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ा है और होली एंजल एक ह्यूमनॉइड पेट डेविल सोल है, जिसकी वजह से इस पर ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ा है। और यहाँ पर जो होली एंजल है यह एक होली एंजल एक स्पिरिट की तरह दिखती है। इतना कहने के बाद में जो वीर था वह सोचने लगता है, अगर होली एंजल के साथ एक दो स्पिरिट और होती तो मुझे लगता है कि होली एंजल और वो स्पिरिटें मिलकर ही इस घंटी को संभाल लेती और उसे आसानी से फाइट कर पाती। इन सब बातों को सोचने के बाद में जो वीर था वह होली एंजल को ऑर्डर देता है कि जाओ और इस घंटी के ऊपर अटैक करो। तभी हम देखते हैं कि जो होली एंजल थी वो बहुत ही स्पीड से उस घंटे के ऊपर अटैक करने के लिए चली जाती है। फिर जो होली एंजल थी वह घंटे के पास पहुँच जाती है और घंटे के पास पहुँचने के बाद में अपनी तलवार से घंटी को बहुत ही ज़ोर से मारती है। तभी हम देखते हैं कि जो वह घंटी थी वह अपनी जगह को चेंज कर लेती है और जो घंटी थी वह अपनी जगह से दूर चली जाती है। यह देखकर वीर फटाफट से होली एंजल को अपने सी ऑफ़ सोल में वापस ले लेता है। होली एंजल को वहाँ से जाता हुआ देखकर जो घंटी थी वह फिर से अपनी जगह पर लौट जाती है। यह देखकर वीर कहता है, यार ये तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हुआ कि यह घंटी वापस अपनी जगह पर लौट रही है। वैसे भी यह होली एंजल के बिना मुझ पर अटैक नहीं कर पाएगी। अगर मुझ पर अटैक करेगी तो होली एंजल इसके ऊपर अटैक करेगी और इसे तोड़ देगी। जैसे वीर को यह बात समझ में आती है तो घंटी को देखता हुआ वीर हँसते हुए कहता है, चलो ठीक है, तो मैं अब तुम्हारे साथ खेलने का टाइम आ गया है। इतना कहने के बाद में ही जो वीर था वो होली एंजल को घंटी की तरफ़ भेज देता है।
और सामने की तरफ़ देखने के बाद में जो वीर था वह शॉक्ड रह जाता है क्योंकि होली एंजल ने अभी तक घंटे के ऊपर अटैक नहीं किया था और यहाँ पर जो घंटी थी वह पहले से ही बचने के लिए अपनी जगह को छोड़ देती है और आसमान में उड़ जाती है। जब होली एंजल देखती है कि जो घंटी ये आसमान की तरफ़ भाग रही है तो होली एंजल भी आसमान की तरफ़ उड़ती है और अपनी तलवार से घंटी के ऊपर बहुत ही जोरदार अटैक करती है। होली एंजल की अटैक की वजह से उस जगह पर बहुत ही खतरनाक शॉक वेव उत्पन्न होती है। वहीं जो वीर था वह होली एंजल और घंटी को लड़ता हुआ देखता है तो अपने आप से कहता है, ऐसा लगता है जैसे मानो जो यह घंटी है, जब यह घंटी किसी के ऊपर अटैक करने के लिए चली जाती है तो इसका प्रभाव ज़्यादा रहता है और यह जब रुककर किसी के ऊपर अटैक करती है तो इसका प्रभाव इतना ज़्यादा नहीं रहता है। सामने की तरफ़ देखता हुआ वीर जब ये सब कुछ सोच रहा था तो वह देखता है कि सॉफ्ट वेव की वजह से जो होली एंजल थी वह घायल हो गई है तो उसे बचाने के लिए वीर होली एंजल के पास जाता है और होली एंजल से कहता है, वापस सी ऑफ़ सोल में आ जाओ। और जो वीर था वह होली एंजल को अपने सी ऑफ़ सोल में ले लेता है। वही हम देखते हैं कि जो यह घंटी थी इसके चारों तरफ़ बहुत बड़ी बड़ी दरारें आने लगती हैं और ये धीरे धीरे ये दरारें चौड़ी होने लगती है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं का यहीं ख़त्म हो जाता है। अगर आपको एपिसोड पसंद आ रहा है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ऑन कर लेना ताकि जैसे ही वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और एक बात और कि जिसने भी व्हाट्सएप पर बने हुए मेरे चैनल को फॉलो नहीं किया है वो फॉलो कर लेना। और मैंने टेलीग्राम पर भी चैनल बना लिया है और जितनी भी इन्फॉर्मेशन है मैं इन दोनों चीज़ों पर ही दूंगा। इंस्टाग्राम पर तो अभी आया नहीं हूँ, लेकिन मैं ज़रूर इंस्टाग्राम अकाउंट बनाऊंगा। और हाँ, इन सभी चीज़ों की जो लिंक है मैं अभी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से जाकर फटाफट से देख लेना। जो व्हाट्सअप चलाता है वो व्हाट्सअप पर जाकर ज्वाइन हो जाए और जो टेलीग्राम का यूज़ करते हैं वो टेलीग्राम के बने हुए चैनल को मुझे फॉलो कर ले, सब्सक्राइब कर ले, ठीक है ना। और जो बची हुई बात मैं आप लोगों को बता दूं कि जो आगे आने वाला एपिसोड है जो इसका आगे का, तो वो एपिसोड में के तो शाम तक डाल दूंगा, नहीं तो कल आपको एपिसोड मिल जाएगा। तो करते हैं इस वीडियो की एंडिंग। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि जो होली एंजल थी वह उस घंटे के ऊपर बहुत ही ज़ोरदार अटैक करती है और अटैक की शॉक वेव की वजह से जो होली एंजल थी वो बहुत दूर तक पीछे की तरफ फकती है। लेकिन जो वीर था वह होली एंजल को बचाने के लिए उसे फटाफट से अपनी सी ऑफ सोल में ले लेता है और यहाँ पर जो वीर था वह जैसे ही होली एंजल को अपनी सी ऑफ सोल में लेता है तो वह देखता है घंटे के ऊपर लगातार दरारें बढ़ती जा रही हैं और धीरे धीरे घंटे की जो दीवार जो दरारें थी वह धीरे धीरे चौड़ी होती जा रही थी। अब कुछ समय बाद हम देखते हैं कि जो घंटा था एकदम से ढह जाता है और उसके कई सारे टुकड़े हो जाते हैं। उन टुकड़ों को देखने के लिए जो वीर था वह फटाफट से उन टुकड़ों के पास आता है और उसी वक्त वीर के नोटिफिकेशन सिस्टम में नोटिफिकेशन आता है कि आपने मोती घंटी नामक एक सुपर एलियन का शिकार किया है और इस एलियन के मांस को खाया नहीं जा सकता है, लेकिन आप इस एलियन के जीनो एसेंस को ले सकते हैं और अपने जीनो पॉइंटों को बढ़ा सकते हैं और इस घासे घंटे को आप बड़ा भी कर सकते हैं। यह सब देखने के बाद में जो वीर था वह हंसता हुआ कहता है, वाह, ये क्या मजाक है। क्या यह जो सुपर एलियन अभी मैंने मारा है, यह एक तीसरी पीढ़ी का सुपर एलियन है जो एक जो बच्चा दे सकता है और इसी के साथ यह अपने आप को फिर से ग्रो कर सकता है। ये तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बात है भाई। इसके बाद में जो वीर था वह नीचे बैठता है और घंटे के टुकड़ों को इधर उधर करता हुआ घंटे के अंदर से जिनो एसेंस ढूँढने लगता है। तभी वीर को इस बड़े से घंटे को बजाने के लिए जो बीच का जो कंकर घंटा था वह देखता है तो कहता है, क्या ऐसा संभव हो सकता है कि इसके मुँह पर लगा हुआ यह जो हिस्सा है यह जीनो एसेंस है?
इस
यह सोचने के बाद में जो वीर था वह इस चीज़ को होली एंजल की तरफ फेंकता हुआ कहता है, होली एंजल जरा देखो, इसे तोड़कर देखो कि इसके अंदर जीनो एसेंस मिलता है या नहीं मिलता है, इसे अलग कर दो। तभी हम देखते हैं कि उस लंबी सी जो चीज़ थी उसे जोर से होली एंजल जैसे मारती है तो उसके अंदर से एक क्रिस्टल बाहर निकलता है। यह क्रिस्टल और कुछ नहीं होता है बल्कि उस बड़ी सी घंटी का जेनेटिक कोर होता है, जिसे देखने के बाद में वीर बहुत ही ज़्यादा खुश होता हुआ और हिप हिप हुर्रे करता हुआ कहता है, अरे वाह यार, इस बार तो हमने बहुत सारा पैसा कमाया है।
उस अरे
इस बार मुझे एक जेनेटिक कोर मिल गया, एक डेविल सोल मिल गई, एक जीनो एसेंस मिल गया। इस बार तो पैसे पैसे मजे मजे, इसके बैंड की मजे मजे। और फिर इसके बाद में हम सीधे अगले दिन का सीन देखते हैं, जहां पर जो वीर था वह जंगल के अंदर गोल्डन शेर के ऊपर बैठा हुआ था और आगे बढ़ रहा था। और तभी जो वीर था वह अपनी जेब से एक अंडे को बाहर निकालता हुआ होली एंजल की तरफ करता हुआ कहता है, होली एंजल एक काम करो, तुम अपनी तलवार से इस अंडे को खोलकर मुझे दे दो। वीर की बात सुनने के बाद में जो होली एंजल थी अपनी तलवार से उस अंडे को एक स्लैश में काट देती है और जैसे ही वह जो अंडा था काटता है तो उसी वक्त वीर के नोटिफिकेशन सिस्टम में नोटिफिकेशन आता है, आपने एक सुपर एलियन का शिकार किया है जो एक ब्लड स्केल सुपर एलियन है। आपको कोई भी डेविल सोल प्राप्त नहीं हुई है। आप इस सुपर एलियन के मांस का सेवन कर सकते हैं और अपने जीनो पॉइंटों को बढ़ा सकते हैं। इस नोटिफिकेशन को देखने के बाद में जो वीर था वह अंडे के फ्लैश को पीने लगता है। उसी वक्त वीर के जो जीनो पॉइंट थे वह लगातार बढ़ते रहते हैं और उसके नोटिफिकेशन सिस्टम में जीनो पॉइंट की वृद्धि की जो घोषणा थी वह लगातार होती रहती है। अंडे के पूरे फ्लैश को खत्म करने के बाद में जो वीर था वह अपने मुंह को पहुंचता हुआ कहता है, यार इस अंडे का स्वाद कितना ज़्यादा बढ़िया था, मज़ा ही आ गया। ऐसा कहने के बाद में फिर वीर सोचते हुए कहता है, अब पेट भरने के बाद में कड़ी मेहनत करने का टाइम आ गया है और इस अंडे के फ्लेश का सेवन करने के बाद में मेरे जीनो पॉइंटों की जो संख्या है वह चॉइस हो चुकी है और मुझे लगता है कि डेथ नेल घंटे की जो ऊर्जा का अनुकरण है अगर मैं उसको करता हूँ तो मुझे लगता है कि जो इसके जीनो एसेंस को मैं सेवन कर सकता हूँ और, और भी मैं जीनो पॉइंट बढ़ा सकता हूँ। ऐसा सोचने के बाद में वीर गोल्डन शेर के ऊपर ही आलती फालती मारकर बैठ जाता है। डेथ नेल घंटे की ऊर्जा का अनुकरण करने लगता है। जब वीर ऐसा कर रहा था उसी वक्त जो वीर था वह धीरे से अपनी जेब पर मारता है। जैसे ही वीर अपनी जेब को धीरे से मारता है तो जो गोल्डन शेर था वह जोर से दहाड़ पड़ता है। गोल्डन शेर के चिल्लाने की वजह से वीर का बैलेंस बिगड़ जाता है और वीर अपना बैलेंस बनाते हुए वीर गोल्डन शेर से कहता है, क्या बात है, तुम्हें क्या हुआ है, क्या तुम ठीक हो? इसके बाद में हम देखते हैं कि जो गोल्डन शेर था वह घुर्राते हुए आगे बढ़ता है। वहीं जो वीर था वह गोल्डन शेर के ऊपर बैठा हुआ था और तभी वीर के मन में ख्याल आता है, शायद ऐसा हो सकता है घंटी की ऊर्जा के अनुकरण की वजह से जो गोल्डन शेर था वह बहुत ही तेज गुस्से में आ गया था, लेकिन ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा हुआ कि ये जो गोल्डन शेर है वह फिर से शांत हो गया, नहीं तो इस वक्त तो मेरा चीर फड़न पक्का था। इस बात को सोचने के बाद में वीर के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ जाती है और वीर मन ही मन में मुस्कुराते हुए कहता है, इसका मतलब यदि मैं किसी के साथ फाइट करते समय इस टेक्निक का यूज करता हूं तो मैं अपने अपोनेंट के एनर्जी फ्लो को डिस्टर्ब कर सकता हूं और उसे वहीं का वहीं बहुत ही ज़्यादा घायल कर सकता हूं। थोड़ी दूर चलने के बाद में वीर के सामने एक शेल्टर आता है, जिसे देखता हुआ वीर कहता है, मुझे लगता है कि यह जो शेल्टर है यह इंसानों के रहने लायक हो सकता है। यह इतना अजीब नहीं होगा जितना मैंने उस पहाड़ी पर देखा था जहां पर मुझे वह घंटा मिला था। इसके बाद में जो वीर था वह अपने सामने वाले शेल्टर में चला जाता है जिसका नाम के नाइट शेल्टर था। और फिर जैसे ही वीर शेल्टर के अंदर आता है तो वीर को लगता है जिसे कोई बंदा जोर जोर से उसका नाम चिल्ला रहा है। और तभी हम देखते हैं कि एक बहुत ही पहलवान टाइप जो इंसान था वह बहुत ही स्पीड से वीर की तरफ भागता हुआ और उसका नाम चिल्लाते हुए कहता है, भाई वीर तुम यहाँ, तुम यहाँ कैसे? और वह फटाफट से आकर वीर के गले लग जाता है और वीर के गले लगने की वजह से वीर की जो अंतड़ियाँ थी वह जोर से बोल जाती है और वीर के मुंह से चीख निकल जाती है। वीर की चीख सुनने के बाद में जो पहलवान टाइप इंसान था वह वीर को छोड़ देता है और वीर के साथ चलते हुए कहता है, यार तुम सही टाइम पे आए हो, चलो तुम मेरी मदद करो और मेरे साथ एक शेल्टर पर कब्जा करने में मेरी मदद करो, मेरी और मेरे एक बूढ़े व्यक्ति की, ठीक है ना। अपने सामने वाले पहलवान की बात सुनने के बाद में जो वीर था वह कहता है, क्या बूढ़ा, तुम्हारा बूढ़ा कौन सा? तभी जो वह पहलवान था वह वीर को एक कमरे की तरफ ले जाता हुआ कहता है, हाँ मेरा बूढ़ा यानी कि मेरा भाई, वह और हम दोनों गलती से एक ही जगह पर टेलीपोर्ट हो गए हैं और जिस शेल्टर में हम यहाँ पर आए हैं वहाँ पर जीनो पॉइंट बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है। साथ ही हमारा सुन जो सुपर जीनो पॉइंट है उसको भी नहीं बढ़ा पा रहे हैं। अगर हमें एक सही शेल्टर मिल जाता है तो मुझे लगता है कि हम अपने लिए अच्छा जीवन जी सकते हैं और अपने जीनो पॉइंटों को बढ़ाने में बहुत ही ज़्यादा कारगर रहेंगे। तभी हम देखते हैं कि जो वह पहलवान था वह अपने बूढ़े यानी कि अपने बड़े भाई से कहता है, मेरे बड़े भाई मैं देखो तुम्हारे लिए वीर को पकड़कर लेकर आया हूँ। वीर का नाम सुनने के बाद में जो इसका बड़ा भाई था पहलवान का, वो देखते हुए कहता है, क्या वीर, वीर को किसे पकड़ के लेके आए? पहलवान का बड़ा भाई वीर को अपने सामने देखने के बाद में जो था वह वीर के पैरों पर लेट जाता है और जो था वह वीर से कहता है, भाई वीर तुम बहुत सही समय पर आए हो, हमें तुम्हारी बहुत ही ज़्यादा जरूरत है, प्लीज़ हमारी मदद करो, तुम किसी भी हालत में हमारी मदद करनी चाहिए, प्लीज़ भाई कर दो ना। पहलवान के भाई की बात सुनने के बाद में जो वीर था वह कहता है, ठीक है ठीक है बेले, मैं तुम्हारी मदद करूंगा, अब खड़े हो जाओ। वीर की बात सुनने के बाद में जो बेले था वह एक्साइटेड होता हुआ अपनी मुट्ठियां भींचते हुए कहता है, वैसे भाई वीर मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, आज ना के नाइट शेल्टर में आज लाइटनिंग शेल्टर के और डेविल शेल्टर के लोग हमारी मदद करने के लिए यहाँ पर आए हुए हैं। इतने सारे लोगों के साथ हम इस मोरा ग्रह के सबसे पावरफुल शेल्टर को भी आसानी से हरा सकते हैं। इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है और अब हम सीधे ही के नाइट शेल्टर के एक मीटिंग रूम को देखते हैं, जहां पर कुछ लोग बैठे हुए थे और जहां पर मीटिंग चल रही थी। और इस मीटिंग के अंदर हम एक बंदे को देखते हैं जिसका नाम कियान है और यह कहता है, देखो भाई, मैं तुम्हें पहले ही बात बता देता हूँ कि जो प्लान हमने पहले बनाया था वही प्लान रहेगा। अब तुम नए लोगों को लाकर उस प्लान के अंदर एग्जीक्यूट करने के लिए कहोगे तो मैं ऐसा नहीं होने दूंगा और हमने जो लाभ उठाने की बात की उन लाभों में भी हम किसी को बंटवारा नहीं देंगे। कियान की बात सुनने के बाद में जो पहलवान था वह कहता है, यार ऐसा थोड़ी ना होता है, हम तो वीर की मदद मांग रहे थे, अगर हमारे पास ज़्यादा इंसान रहेंगे तो हम अच्छे से रॉयल शेल्टर के ऊपर अटैक कर पाएंगे और उस पर कब्जा कर पाएंगे। अगर हम इस मदद के लिए उसे कुछ चीज़ें दे देते हैं तो हम बढ़िया रहेगा ना, इसमें कौन सी गलत बात है। पहलवान की बात सुनने के बाद में जो कियान था वह कहता है, अगर यह इतना ही ज़्यादा पावरफुल है ना तो मुझे बताओ ये खुद अकेला जाकर उस रॉयल शेल्टर पर आधिपत्य क्यों हासिल नहीं कर सकता है, वह अकेला जाए और उस शेल्टर को हासिल कर सकता है। इस बात को सुनने के बाद में कियान के पास बैठा हुआ जो ताई था वह कहता है, हाँ मैं कियान की बात से सहमत हूँ। इस बात को सुनने के बाद में जो वीर था वह फेंग की तरफ मुड़ता है और फेंग से कहता है, फेंग क्या तुम मुझे यह विश्वास दिला सकते हो कि जब मैं उस शेल्टर को अपने अंडर ले लेता हूं तो उसके बाद में तुम दोनों भाई मिलकर उस शेल्टर की रक्षा कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। वीर की बात सुनने के बाद में जो फेंग था वह कहता है, हाँ बिल्कुल हम दोनों उसकी रक्षा कर सकते हैं। फेंग की बात सुनने के बाद में जो वीर था वह उस मीटिंग को छोड़कर जाता हुआ कहता है, तो ठीक है, हमें अब इस गठबंधन की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, अब मैं तुम दोनों को वहाँ पर ले जाऊंगा और उस शेल्टर को जीतने में मदद करूंगा, ठीक है ना, अब बस तुम मेरे साथ चलने के लिए रेडी हो जाओ। तो भाई लोगों इसी के साथ करते हैं इस एपिसोड की एंडिंग। अगर आपको एपिसोड पसंद आ रहा है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन ऑन कर लेना, लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना। और हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट बात, जो लोग कर रहे हैं कि एपिसोड इतना लेट क्यों आ रहे हैं, तो उनके लिए मैं बता दूं कि हफ्ते में केवल दो ही एपिसोड आते हैं, इसलिए हफ्ते में मैं सिर्फ दो ही एपिसोड डाल पा रहा हूं। अगर एपिसोड ज़्यादा आएंगे तो मैं एपिसोड ज़्यादा डालूंगा, उसमें कौन सी बड़ी बात है। एपिसोड हफ्ते में सिर्फ दो ही आते हैं। वीडियो की स्टार्टिंग में हम के नाइट शेल्टर के मीटिंग रूम को देखते हैं, जहां पर मीटिंग चल रही थी। तभी हम कियान को बोलते हुए देखते हैं जो सभी से कहता है, हमारे इस प्लान के अंदर बिल्कुल भी फेर बदल नहीं होगा और प्लान वही रहेगा जो हमने पहले बनाया था। और इसके साथ ही जो कियान था वह वीर को चैलेंज दे देता है और कहता है, तुम अकेले जाकर ही उस शेल्टर पर अधिकार कर लो तो हम तुम्हें माने। कियान की बात को सुनने के बाद में जो ताई था वह भी कियान की बात से सहमत होता है। जोताई और कियान की बात को सुनने के बाद में जो फेंग था वह वीर से कहते हैं, भाई वीर तुम बताओ अब हम क्या करें। तभी जो वीर था वह फेंग से कहता है, फेंग अगर तुम शेल्टर को सुरक्षित रखने का आश्वासन देते हो तो मैं तुम्हें शेल्टर जीतने में मदद कर सकता हूँ। और इतना कहने के बाद में वीर मीटिंग छोड़कर जाने लगता है। तभी जो फेंग था वह वीर से कहता है, हाँ हम रेडी हैं, बस तुम हमारी मदद करो। और इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है और अगले सीन में हम देखते हैं कि नाइट शेल्टर के मेन गेट पर जहाँ पर कियान और जेताई वहाँ पर खड़े हुए बातें कर रहे थे और जोताई कियान से कहता है, मुझे लगता है कि बेले और फेंग दोनों ही पागल है। वह वीर की बात को मानकर वह रॉयल शेल्टर पर अटैक करने के लिए चले गए और वह भी अपनी पूरी ताकत लेकर। तुम्हें क्या लगता है वह उस रॉयल शेल्टर पर अटैक करके उसे जीत सकते हैं? इस बात को सुनने के बाद में जो कियान था वह जोताई से कहता है, मुझे नहीं पता कि वह जीत सकते हैं या हार सकते हैं, लेकिन हमें उनका पीछा करना चाहिए और मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए। जब वो दोनों थक जाएंगे तो हमें चुपके से शेल्टर पर अपना कंट्रोल ले लेंगे। और यह सीन यहीं पर कट होता है और अगले सीन में हम देखते हैं दो बड़ी बड़ी पहाड़ियों के बीच में एक बहुत बड़ी सेना लगातार आगे बढ़ रही थी और इस सेना को नेतृत्व कर रहे लोगों में से एक हम देखते हैं जो और कोई नहीं था बल्कि फेंग था, जो किसी से कहता है, हमारे पास आठ लोग ऐसे हैं जिनकी फिटनेस सौ से अधिक है और सौ लोग ऐसे हैं जिनकी फिटनेस साठ से अधिक है, क्या ये लोग हमारे लिए पर्याप्त रहेंगे या नहीं। फेंग की बात को सुनने के बाद में जो बेले था वह वीर की तरफ उंगली करता हुआ कहता है, अगर वीर ने कहा है कि इतने लोग पर्याप्त है तो इतने लोग पर्याप्त है, क्योंकि वीर कोई नॉर्मल इंसान नहीं है, उसने सुपर एलियनों को भी किल किया है। बेले की इस बात को सुनने के बाद में जो फेंग था वह हैरान होता हुआ कहता है, सच में क्या वीर ने सुपर एलियनों को तगात मार रखा है? दोनों भाइयों की बातों को सुनने के बाद में जो वीर था वह बीच में तपाक से बोलता है, हाँ बस किस्मत से मैंने उन्हें किल किया था। वीर के इन शब्दों को सुनने के बाद में जो फेंग था वह वीर के कंधे पर हाथ रखता हुआ कहता है, तुमने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई? अगर ये बात तुम मुझे पहले बता देते तो हम उनसे बात करने के लिए क्यों जाते? तुम अकेले ही उस रॉयल शेल्टर को हराने के लिए काफ़ी थे, है ना? इस बात को सुनने के बाद में जो वीर था वह फेंग की तरफ मुड़ता हुआ कहता है, हाँ हरा तो सकता हूँ लेकिन थोड़ा सा मुश्किल है। और इसी तरीके से बातें करते हुए वीर और उसकी टीम रॉयल शेल्टर के पास पहुंच जाती हैं और वहां पर आने के बाद में वह रॉयल शेल्टर के ऊपर अटैक कर देते हैं। और जब वीर रॉयल शेल्टर के गेट के पास पहुंचता है तो सामने के गेट को देखने के बाद में जो वीर था वह कहता है, ये नियान रॉयल स्पिरिटों के शेल्टर से कमज़ोर तो नहीं लगता है। वीर आगे बढ़ रहा था तो उसी वक्त हम दोनों भाइयों को देखते हैं जो वीर के पीछे थे और इसके बाद में अचानक से हम देखते हैं कि जो वीर था उसके ऊपर एक बहुत बड़ा एलियन अटैक कर देता है, जिसे देखने के बाद में जो वीर था वह समझ जाता है कि अभी जो स्पिरिट है वह सामने आने की हिम्मत नहीं कर रही है। वीर फटाफट से अपने फ्लेमिंग रेक्स को बुला लेता है और उस एलियन के गर्दन पर मारता है, जिसकी वजह से जो उसकी गर्दन थी वहीं की वहीं कट कर अलग हो जाती है। और उसी वक्त वीर के नोटिफिकेशन सिस्टम में नोटिफिकेशन आ जाता है और नोटिफिकेशन में लिखा होता है, हंटिंग सक्सेसफुल, आपने फैल्कन एलियन का शिकार किया है, आपको कोई भी डेविल सोल प्राप्त नहीं हुई है और ज़ीरो से दस तक जीन पॉइंट बढ़ाने के लिए इसके मांस का सेवन करें। अपने सामने के पावरफुल एलियन को बहुत ही आसानी से मारते हुए देखकर जो फेंग था वह बहुत ही ज़्यादा हैरान था। साथ ही जो पूरी टीम थी वह खुशी के मारे झूम रही थी। वहीं इनसे कुछ दूरी पर हम कियान और जोताई को देखते हैं, जो अपने सामने के नज़ारे को देखने के बाद में अपना मुंह फाड़े हुए देखता हुआ कहता है, मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि उस बंदे ने बहुत ही आसानी से सीक्रेट रैंक के एलियन को मार डाला है। तभी जो कियान था वह कहता है, क्या सच में वो इतना ज़्यादा पावरफुल है? वो है कौन आखिरकार? जब ये दोनों यहाँ यह सब कुछ सोच रहे थे तो उसी वक्त हम वीर को देखते हैं जो दूसरे एलियन को मारने के लिए आगे बढ़ जाता है और उसे भी बहुत ही आसानी से किल कर देता है। और उसी वक्त एक स्नेक पीछे से वीर के ऊपर अटैक करने के लिए आता है छुप कर, तो वो जो वीर था वह उस एलियन को भी आसानी से देख लेता है और उसके ऊपर अपने फ्लेमिंग रेक्स को चला देता है। ये सब देखने के बाद में जो ताई था वह सॉकेट की मारे उसके मुंह से बहुत ही जोरदार छींक निकल जाती है, असंभव। और इसी तरीके से आगे बढ़ते हुए वीर और उसकी सेना शेल्टर के अंदर चली जाती है। तभी हम देखते हैं कि वीर सबसे आगे था, तभी वीर सभी को इशारा करता हुआ रुकने के लिए कहता है। वीर के हाथ के इशारे को देखने के बाद में जो बेले था वह वीर से कहता है, भाई वीर तुम हमें अपनी मदद करने दो, यह एक रॉयल शेल्टर है, हम साथ मिलकर उस स्पीड को आसानी से हरा सकते हैं। इसके बाद में हमें अगले सीन में जिस स्पीड के बारे में बेले बात करा था वह दिखाई जाती है। तो जो वीर था वह इस स्पिरिट को अपने सामने देखने के बाद में जो वीर था वह अपने फ्लेमिंग रेक्स को आगे बढ़ाता है और उस स्पिरिट के ऊपर अटैक करने के लिए चला था। जब वीर आगे बढ़ रहा था तो उसी वक्त जो स्पिरिट थी रॉयल स्पिरिट वह भी अपनी आंखें खोल लेती है और वीर के ऊपर अटैक करने के लिए अपने परसे को बहुत ही तेज और बहुत ही ज़ोरदार तरीके से घुमाती हैं। और जो इधर से जो वीर था वह भी अपने फ्लेमिंग रेक्स को उस फरसे से टकराने के लिए भेज देता है। और जैसे ही दोनों टकराते हैं उसी वक्त जो वीर का जो फ्लेमिंग रेक्स था वह अचानक से ही उस फरसे से टकराने के बाद में अपना रास्ता बदल लेता है और जो वह रॉयल स्पीड थी वह यह बात समझ पाती उससे पहले वह कुछ रिएक्ट कर पाती। अचानक से ही जो वीर का जो फ्लेमिंग रेस था वह उसके सीने तक बढ़ जाता है और ये सब कुछ देखने के बाद में बेले और फेंग का मुंह फटा का फटा रह जाता है और वह ऐसे हो जाते हैं जैसे मानो हैंग हो गए। उसी वक्त हम वीर को देखते हैं जो अपना पूरा जोर लगा देता है और उसके जोर की वजह से जो रॉयल स्पीड थी उसके पीछे का जो गेट था वह एकदम से ही टूट टूट कर टुकड़ों में बदल जाता है। गेट के टूट जाने के बाद में जो वीर था वह अंदर आ जाता है और वीर का पीछा करते हुए उसके साथी वीर को चिल्लाते हुए कहते हैं, भाई वीर क्या तुम ठीक हो, क्या तुम अंदर ठीक हो? उसी वक्त जब वो सभी लोग अंदर जाकर देखते हैं तो वह हैरान हो जाते हैं कि जो वह रॉयल स्पीड थी वह दीवार पर टंगी हुई थी और जो वीर था वह स्पिरिट स्टोन की जो मूर्ति थी उस पर खड़ा हुआ था। और नीचे की तरफ हम देखते हैं कि जो बेले था वह हैरान होते अपना मुंह फाड़ कर कहता है, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि बस इतनी आसानी से वह रॉयल स्पिरिट हार मान ली और मर गई।
बस अभी एक मिनट भी तो नहीं हुआ उसका और वीर का सामना हुए और वह इतनी देर भी नहीं टिकी। वहीं जो वीर था वह स्पिरिट स्टोन की जो मूर्ति थी उसके सिर से स्पिरिट स्टोन बाहर निकाल लेता है और बेले वीर के हाथ में स्पिरिट स्टोन के पत्थर को देखने के बाद में अपने मन में हैरान होता हुआ कहता है, नहीं एक मिनट रुकना तो। इस वक्त वीर के हाथ में जो स्पिरिट स्टोन है वह इस स्पिरिट का ही स्टोन है ना, तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि यह स्पिरिट वीर के सामने पूर्ण निष्ठा का प्रतिज्ञा लेने वाली है। इधर जब बेले यह बात सोच रहा था तो उसी वक्त हम देखते हैं कि जो रॉयल स्पिरिट थी वह वीर के सामने घुटने टेक लेती है और पूर्ण निष्ठा की प्रतिज्ञा ले लेती है और वीर भी उस स्पिरिट स्टोन को उस रॉयल स्पिरिट के सिर पर टिका देते हैं, जिसकी वजह से अब जो वीर था और उस रॉयल स्पिरिट का जो कॉन्ट्रैक्ट था वह पूरा हो जाता है। फिर इसके बाद में जो वीर था वह अपने हाथों को झाड़ते हुए आगे बढ़ता हुआ कहता है, चलो मैंने अपना काम पूरा कर लिया है, आज से यह रॉयल शेल्टर आप दोनों का हुआ, तो अब आप चाहे जैसा इसे रखो। वीर की इस बात को सुनने के बाद में सभी लोग बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं और कहते हैं चलो आज रात जश्न मनाया जाए। और इसी के साथ सीन शिफ्ट होता है। अगले सीन में हम फिर से कियान और जोताई को देखते हैं। जोताई कियान की तरफ देखता है और कियान से कहता है, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि बेले और फेंग को यह पावरफुल इंसान कहाँ मिला, और तो और हम लोग बेले और फेंग को उस रॉयल शेल्टर को, रॉयल फैमिली शेल्टर को हथियाने नहीं दे सकते हैं। जोताई की बात को सुनने के बाद में जो कियान था वह जोताई से कहते हैं, अब सब कुछ कहने और करने के लिए बहुत देरी हो चुकी है, अब हम इसमें कुछ भी नहीं कर सकते हैं। और इसी के साथ ये एपिसोड भी ख़त्म हो जाता है। अगर आपको एपिसोड पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ऑन कर लेना, ठीक है ना। और जिन लोगों को भी थोड़ी सी समस्या हो रही है कि एपिसोड लेट क्यों आ रहे हैं, तो उनके लिए मैं बता दूं कि एपिसोड इसलिए लेट आ रहे हैं क्योंकि कॉमिक वाले जो सॉरी manhwa वाले हैं उन्होंने अभी तक आगे के एपिसोड अपलोड नहीं किए हैं, तो इसलिए टाइम लग रहा है। शायद वो वेकेशन पर चले गई हैं, इस वजह से ही हो रहा है। तो जैसे ही आगे का चैप्टर आता है तो मैं आपको ज़रूर अपलोड करके बता दूंगा या फिर आपको टेलीग्राम पर पता बता दूंगा।
हेलो दोस्तों, तो करते हैं एपिसोड की शुरुआत। तो एपिसोड की शुरुआत में हमें वीर और फ्रैंक और बेले को दिखाया जाता है, जहां पर फ्रैंक जो होता है वह वीर से बोलता है कि हम आपको छोटा सा गिफ्ट देना चाहते हैं क्योंकि आपने हमें ये यह शेल्टर जीतने के लिए मदद की है। इसके बाद में फ्रैंक जो होता है वह वीर को एक लिफाफा देते हुए बोलता है कि आपको इस शेल्टर से हर वर्ष आपको प्रॉफिट दे दिया जाएगा ताकि आपको आगे कभी भी कोई परेशानी ना हो। और वीर जो होता है वह इस प्रॉफिट को लेने से मना कर देता है और बोलता है कि मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। और बेले जो होता है वह वीर से बोलता है कि हम सिर्फ आपके लिए सिर्फ इतना ही कर सकते हैं और इससे ज़्यादा हमारे पास और कोई भी चीज़ नहीं है जो हम आपको दे सकें।
ये सिर्फ हमारे हमारे तरफ से आपके लिए एक छोटा सा गिफ्ट समझो, क्योंकि हमारा बड़ा भाई है ना, वो सिर्फ आपके लिए सिर्फ इतना ही कर सकता है।
इसके बाद में वीर जो होता है उनसे गिफ्ट ले लेता है और गिफ्ट लेने के बाद में वहाँ से जाने लगता है और बोलता है कि दोस्तों हम फिर बाद में मिलते हैं। और फिर हमें नाइट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वीर जो होता है वह होली एंजल के साथ बैठा हुआ होता है और जो वीर जो होता है वह आग में मांस को सेक रहा होता है और सोचता है कि यह तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा।
और हम देखते हैं कि होली एंजल जो होती है वह वीर के द्वारा भुने हुए मांस की तरफ नजर गड़ाए हुए देखती रहती है। जैसे ही होली एंजल को मौका मिलता है वह उस मांस के टुकड़े को छीनने के लिए वीर की तरफ बढ़ती है, लेकिन वीर उसे मांस के टुकड़े को छीनने नहीं देता है। और जो वीर जो होता है वह होली एंजल से बोलते हैं कि मैंने तेरे को थोड़ी देर पहले ही बहुत सारे मांस का सेवन करवाया है और तुम मेरे खाने पर नज़र नहीं डाल सकती। इतना बोलने के बाद में जो वीर जो होता है उसे मांस के टुकड़े को पीछे करता है। उसी उसी बीच में जो वह जो मांस के टुकड़े से कुछ खून उस बेल पर गिर जाता है, जिसके कारण से वह बेल वाइब्रेट करने लग जाती है।
यह सब देखकर वीर बहुत ही हैरान होता है। इसके बाद में वीर उस घंटी को अपने हाथ में ले लेता है। इसके बाद में वीर जो होता है उस घंटी को हाथ में ले लेता है और हाथ में लेने के बाद में उससे बात करता हुआ बोलते हैं कि तुम एक पालतू आत्मा हो, इसका मतलब तुम्हें खाना चाहिए, और यह सब बोल रहा होता है। इसके बाद में वह वीर जो होता है वह उस घंटी को उसके हाथ में रखे मांस से कुछ खून उसके ऊपर डालता है और बोलता है कि इसका मतलब तुम तुम जो हो वह खून चूसती हो। और इसके बाद में हम देखते हैं कि जो वीर जो होता है वह बहुत सारे भेड़ियों का शिकार कर लेता है। भेड़ियों का शिकार कर कर उनका मांस और खून इकट्ठा कर लेता है। और इसके बाद में वीर जो होता है वह उस घंटी के ऊपर उन सभी जानवरों का खून उस पर डालता है, लेकिन जो घंटी पर उसका कुछ भी असर नहीं होता। वीर सोचते हैं कि यह सब क्या हो रहा है, इस पर कोई प्रतिक्रिया क्यों नहीं हो रही है। इसके बाद में वह बोलते हैं कि तुम तो एक लड़की की तरह नखरे दिखा रहे हो कि तुम्हें सब चीज़ें अवर अपर लेवल की चाहिए, तुम्हें इस इन भेड़ियों का खून नहीं चाहिए, ये क्या नखरा दिखा रहे हो। इतना बोलने के बाद में वो बहुत ही निराश होता है और सोचते हैं कि मुझे इस टाइम पर खून और मांस की ज़रूरत है और मैंने आज जो
रॉयल सेंटर में जिस एलियन का शिकार किया है उसका खून इस घंटी के लिए बिल्कुल सही रहता, लेकिन मैंने उसे वहीं छोड़ दिया है, मुझे पता नहीं था कि यह खून पीती है।
और इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है और हम वीर को देखते हैं कि जो कि गोल्डन शेर के ऊपर बैठकर बर्फीले मैदान से होते हुए एक शेल्टर की तरफ जाता है। तभी शेल्टर की तरफ से एक आदमी दौड़ते हुए उसकी तरफ आता है तो वीर उसे देखकर सोचता है कि यह आदमी यहाँ पर कैसे आ गया। तो हम उस आदमी को देखते हैं जो कि वीर को देखकर मास्टर कह के बुलाता है।
इसके बाद में वीर सोचता है कि मौत के मुंह से बाहर निकलना भी बहुत अच्छी बात है। इसके बाद में हमें देव आश्रम का सीन दिखाया जाता है जहां पर वह लड़का जो होता है वह
इसके बाद में वह लड़का जो होता है वह वीर से बोलता है कि मास्टर, जब हम उस एलियन से लड़ रहे होते हैं तब मैं और राजकुमारी बहुत ही बुरी तरीके से घायल हो जाते हैं, लेकिन जो राजकुमारी होती है वह किसी न किसी तरीके से उस एलियन को मार देती है और जब वह एलियन मरता है तो उसके पास एक रेड कलर का क्रिस्टल मिलता है, जिसे मैं उठा लेता हूँ और अपने पास रख लेता हूँ। इसके बाद में वह लड़का जो होता है वह वीर से बोलता है कि कमांडर, मुझे आपसे कुछ चाहिए था कि अगर आपके पास लाइफ जीनो एसेंस हो तो क्या आप मुझे उसे बेच सकते हो? मैं उसकी कोई भी कीमत देने के लिए तैयार हूँ। इसके बाद में वह जो लड़का होता है वह वीर से बोलता है कि कमांडर, मैं अपने परिवार वालों को ये बताऊंगा कि ये जो जीनो एसेंस मैंने प्राप्त किए हैं, ये मैंने जंगल में जाकर टीम वर्क से एक एलियन को मारकर अपने जीनो एसेंस बढ़ाए हैं। मैं अपने परिवार वालों को ये नहीं बताऊंगा कि ये जीनो एसेंस मैंने परचेज किए हैं। इसके बाद में वह वीर से बोलता है कि कमांडर, मैं आपसे आशा करता हूँ कि आप किसी को नहीं बताओगे कि ये सब मैंने आपसे परचेज किए हैं। इसके बाद में वह जो लड़का होता है वह वीर से बोलता है कि कमांडर, हम किस मिशन पे जा रहे हैं। वीर उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोलता है कि हम बहुत ही जल्द अगले मिशन पे जा रहे हैं, लेकिन तुम यहीं रहोगे। लेकिन जो वह लड़का जो होता है फिर भी मुझे तो बता सकते हो कि किस मिशन पे जा रहे हैं। लेकिन जो वीर जो होता है वह स्माइल देते हुए बोलते हैं कि हम
ब्लू डायमंड शेल्टर की तरफ जाएंगे। इसी के साथ ये वीडियो होता है समाप्त। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए।
पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि एक बंदा वीर से हेल्प लेने के लिए आता है। वीर उस बंदे की हेल्प करने के लिए रेडी हो जाता है। फिर इसके बाद में वीर वहां से जाने लगता है। तभी पीछे से वह बंदा बोलता है, आप कहाँ जा रहे हो? इस बात को सुनकर वीर हंसता हुआ कहता है, ब्लू क्रिस्टल शेल्टर में जा रहा हूँ। इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है और अब हम अलायंस बेस अल मस्कन को देखते हैं, जहां पर एक रूम के अंदर तानिया किसी से कहती हैं, ब्लू क्रिस्टल शेल्टर एक ह्यूमन शेल्टर है। यदि आप अपनी मां को लाने के बदले में उस जगह से डेविल सोल लाने के बारे में मुझसे मदद मांगते तो शायद मैं तुम्हारी मदद कर देती। इसके साथ ही मुझे ये भी लगता है कि तुम्हें वहां पर नहीं जाना चाहिए। तानिया की बात को सुनकर जो वीर था वह कहता है, लेकिन यह मेरी माँ के बारे में है, मुझे वहाँ जाना ही होगा, चिंता मत करो। तानिया मेरे पास एक सुपर एलियन है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वीर की इस बात पर तानिया हाँ में गर्दन हिलाकर वीर की दिशा में देखती हैं और कहती हैं, बर्फीले मैदान से ब्लू क्रिस्टल शेल्टर तक यात्रा करने के लिए आपको ब्लैक डेजर्ट को पार करना होगा। उस वक्त जब हमने ब्लैक डेजर्ट को पार किया था तो हम सैकड़ों लोग थे, उनमें से केवल दो ही लोग डेजर्ट को पार कर कर बाहर निकल पाए थे। उन्होंने हमें बताया कि ब्लैक डेजर्ट में एक काला अजगर था जिसे एक सुपर एलियन निगल रहा था। इसके अलावा ब्लैक डेजर्ट में एक फिनिक्स भी है जिसे सुपर एलियन देखे गए हैं। तान्या की इन बातों को सुनकर वीर हंसता हुआ कहता है, वाह क्या बात है, इस प्लेनेट पर ड्रैगन के साथ साथ फिनिक्स भी हैं, ये तो अच्छी बात है, मैंने कभी भी इनसे फाइट नहीं की है। वीर की इस बात को सुनकर तानिया अपना सिर पीटते हुए वीर से कहती है, हाँ समझ गई, मैं तुम्हें नहीं रोक सकती हूँ, इसलिए मैं तुम्हारे लिए ब्लैक डेजर्ट के खतरनाक जगहों को मार्क कर दूंगी और किसी के हाथों मैप भिजवा दूंगी। ये सब कहने के बाद में जो तानिया थी वह अपनी बात में आगे जोड़ते हुए कहती है, तो ठीक है वीर, तुम मेरे लिए कुछ डेविल सोलें उस जगह पर पहुंचा देना। और इसी तरीके से जो वीर और जो तानिया थी वह थोड़ी देर बातें करती हैं और इसके बाद में जो वीर था वह अपनी सीट से खड़ा होता हुआ तानिया से कहता है, तो ठीक है तानिया, मैं ब्लैक डेजर्ट को पार करने के बाद में मैं तुम्हें खुशखबरी सुना दूंगा और रिपोर्ट कर दूंगा। और इसी के साथ ही एपिसोड खत्म होता है। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन ऑन कर देना अगर आपको एपिसोड पसंद आ रहा है तो। और इसके आगे की एपिसोड आपको बहुत ही जल्द मिलने वाले हैं क्योंकि 10 के 10 एपिसोड एक साथ ही अपलोड हो गए हैं। अब आपको डेली एक एपिसोड अपलोड हो जाएगा, तो नो टेंशन रहिए। और मेरा एग्ज़ाम भी ख़त्म हो गया है तो मैं आपको रेगुलर एपिसोड अपलोड कर दूंगा, ठीक है ना दोस्तों, तो नो टेंशन। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि वीर और तानिया थोड़ी देर बातें करते हैं। बातें ख़त्म होने के बाद में जो वीर था वह तानिया से गुड बाय बोलकर यहाँ से इस रूम से निकल जाता है और इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है और अगले सीन में हम देखते हैं ग्रुप रिसर्च सेंटर की बिल्डिंग को जो एंजल जीन के अंडर आती है। और इस बिल्डिंग के ऑफिस रूम के अंदर हम उन्हीं जाओ परिवार के एल्डर को देखते हैं जिन्होंने वीर को हायर किया था। उसी वक्त ओल्ड एल्डर हिम्मत करके बोलते हैं, सातवें भाई मुझे माफ़ कर दो, मैंने सब कुछ गड़बड़ कर दी। ओल्ड एल्डर की इस बात को सुनकर सातवां भाई जिसका नाम जाओ गीता वह कहता है, क्या तुम्हें पता है तुमने क्या किया है? इस बात को सुनकर ओल्ड एल्डर कहता है, सातवां भाई हमारी किस्मत खराब थी, हमें उम्मीद नहीं थी कि पहाड़ी में एक सुपर एलियन छुपा हुआ था, इसीलिए हम इस टास्क को पूरा नहीं कर पाए। और हाँ, यह वीर ही था जिसने उस सुपर एलियन को हमारे पीछे भेजा था। इस बात को सुनकर सातवां भाई कहता है, अब तुम जा सकते हो, तुम्हारी मदद के लिए मैं कुछ लोगों का इंतजाम कर दूंगा। इतना कहने के बाद में जो सातवां भाई था वह अपनी टेबल पर लगे हुए एक बटन को दबाता है और कहता है, जियाओ लियान को अंदर भेजो। उसी वक्त ऑफिस रूम का गेट ओपन होता है और एक आदमी अंदर आता है जिसे देखने के लिए ओल्ड एल्डर और उसका असिस्टेंट पीछे मुड़ता है। वहीं जियाओ लियान अंदर आने के बाद में कहता है, क्या ऑर्डर है लीडर? इस बात को सुनकर सातवां भाई कहता है, angel gene liquid third stage पर पहुंच गया है और अब कितने सब्जेक्ट बचे हुए हैं। यह सुनकर जो जियाओ लियान था वह कहता है, तेईस सब्जेक्ट बचे हुए हैं। यह सुनकर सातवां भाई जियाओ लियान को ऑर्डर देता हुआ कहता है, उन सभी सब्जेक्ट को लेकर जाओ और वीर को किसी भी कीमत पर मार दो। सातवें भाई के इस ऑर्डर को सुनने के बाद में जो जियाओ लियान था वह हैरान हो जाता है और हैरान होते हुए ही कहता है, एंजल जीन लिक्विड अभी तक स्टेबल नहीं हुआ है, अगर उसका यूज किया जाता है तो मानव शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है और इससे हमारे साथी भी मर सकते हैं। जियान लियाओ की इस बात को सुनकर जो सातवां भाई था वह जियाओ लियान से कहते हैं, उनकी परवाह कौन करता है, आज के लिए ही तो उन सभी को मैंने पाल पोस कर बड़ा किया था, तुम जाओ और वीर को किसी भी कीमत पर मार दो। और फिर इसी के साथ सीन शिफ्ट होता है और अगले सीन में हम डेविल माउंटेन की पहाड़ियों को देखते हैं, जहां पर गोल्डन शेर के ऊपर वीर बैठा हुआ था। वीर अपने आसपास के सीनरियों को देखता हुआ कहता है, यार इस इलाके में कुछ ना कुछ गड़बड़ तो है, जब मैं पिछली बार यहाँ से निकला था तो ऐसी आभा मुझे बिल्कुल भी महसूस नहीं हुई थी। ऐसा सोचने के बाद में जो वीर था वह प्रोफेसर मंत्रा का यूज करता है और अपने आसपास की पूरी जगह को स्कैन करता है। जब वीर इस पूरी जगह को स्कैन कर रहा था तो उसी वक्त वीर को अपने सामने कुछ ऐसा नजर आता है और बहुत ही ध्यान से देखता है, यार आखिरकार वो चीज़ क्या है। तभी हम देखते हैं कि वीर के सामने बहुत सारे जो आकृतियाँ थी वह वीर की तरफ बहुत ही तेज गति से बढ़ रही थी। वीर उन सभी को बहुत ही ध्यान से देखता है और कहता है, जो चीज़ें मेरी तरफ बहुत ही स्पीड से आ रही हैं वह सीक्रेट रैंक के एलियनों से ज़्यादा ताकतवर है और उनका और भी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल लगता है। उसी वक्त जो वीर था वह अपने पीछे से एक परछाई गुजरता हुआ देखता है। उस परछाई को देखने के बाद में वीर को ऐसा लगता है जैसे कि उसने सूरास को देखा है। तभी हम देखते हैं कि वीर के सामने बहुत सारे सूरास आ जाते हैं। वीर इन्हें देखने के बाद में अपने मन में सोचने लगते हैं, क्या ये सभी के सभी सूरास है, लेकिन ये यहाँ पर क्यों आई हैं? नहीं नहीं नहीं, ये पूरी तरीके से सूरास नहीं है, क्योंकि इनके सिंग हैं यह काले हैं, जबकि सूरास के तो वाइट होते हैं ना। जब वीर सूराओं को देख रहा था तो उसी वक्त हम देखते हैं कि एक सूरा तीर को वीर की तरफ एम करता है और वीर की तरफ तीर चलाने लगता है। जैसे ही वह तीर वीर की तरफ बढ़ता है तो वीर उस तीर को अपनी तरफ आता हुआ देखता है और कहता है, आखिरकार तुम हो कौन, मुझे बताओ। और उसी वक्त वीर के शरीर के अंदर मतलब सी ऑफ सोल से होली एंजल बाहर आती है और उस तीर को वहीं का वहीं रोक देती है। वहीं जब सूरा अपने तीर को रुकता हुआ देखता है तो अपने साथियों से चिल्लाता हुआ कहता है, जल्दी करो और वीर के ऊपर अटैक करो। वहीं इन सबसे दूर एक पहाड़ी की चट्टान पर हम जियो लियान को देखते हैं और जो जियो लियान था वह इन सब के ऊपर नज़र रखे हुए था। नज़र रखते हुए जियो लियान अपने आप से बड़बड़ाते हुए कहता है, प्रफुल्ल और उसके साथियों ने अभी अभी सूरा एंजल जीन का यूज़ किया है, अब वह सभी जितने भी हैं वो सभी के सभी मरे हुए लोगों के समान हैं। देखते हैं अब आगे क्या होता है। और तो और मैं हैरान हूँ कि वीर को मारने के लिए इतने सारे लोगों की बलि देने की क्या ज़रूरत है। अगर इतने सारे लोगों का यूज हम सुपर एलियन को मारने के लिए करते तो ज़्यादा अच्छा होता। और फिर इसी वक्त हम पहाड़ी के नीचे देखते हैं जहां पर वीर के चारों तरफ सुराओं ने अटैक कर दिया था और तभी हम देखते हैं कि जो होली एंजल थी वह वीर को बचाने के लिए वहां पर आ जाती है और उन सुराओं के ऊपर अटैक कर देती है। जो होली एंजल थी वह एक एक स्लैश पर एक एक सुरा को घायल करती जा रही थी और लगातार उन्हें किल करती जा रही थी। यहाँ पर जो होली एंजल थी उसकी स्पीड बहुत ही ज़्यादा तेज़ थी। और तभी हम देखते हैं कि जो घायल सुरा था वह अचानक से अपने हाथ में एक चाकू लेता है और वह दांत पीसते हुए होली एंजल के ऊपर कूद कर अटैक करने के लिए चला जाता है। लेकिन यहाँ पर जो होली एंजल थी वह इस सुरा को देख लेती है और अपनी तलवार को उस सुरा की तरफ़ ले जाती है। तभी हम देखते हैं कि वो जो सुरा था, वह आसमान में ही किल हो जाता है और उसका सिर धड़ से अलग हो जाता है। और तो और यहीं पर होली एंजल की स्पीड रुकती नहीं है और वह लगातार सुराओं को घायल करती हुई आगे बढ़ती है। वहीं हम चट्टान के ऊपर जाते हैं जहाँ पर जियो लियान सूराओं के ऊपर ध्यान से नज़र रखे हुए था और उन्हें देखता हुआ अपनी डायरी के अंदर एंट्री करता हुआ कहता है, भले ही एंजल जी लिक्विड फ्लूइड तीसरे स्टेज पर पहुँच गए हैं, लेकिन यह अभी भी बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है और यह अभी भी स्टेबल नहीं हुआ है। हम इस तरीके से सुपर एलियन के साथ मुकाबला नहीं कर सकते हैं। हाँ खैर ये बात अलग है कि अगर कोई पावरफुल व्यक्ति जीनो फ्लूइड का यूज़ करता है तो वह ज़रूर ही सुपर एलियन को अच्छे से टक्कर दे सकता है। ऐसा बोलने के बाद में जो जियो लियान था वह टेलीस्कोप निकालता है और फिर कहता है, सुपर एलियन को मारना अभी भी असंभव है, लेकिन हम मनुष्य को मार सकते हैं। जब जियो लियान ऐसा कह ही रहा था तो उसी वक्त वह टेलीस्कोप से देखते हैं कि वीर ने मयूर क्रॉस बो को और तीर को सी ऑफ़ सोल से बुला लिया है। उन्हें वीर के हाथों में देखने के बाद में जियो लियान अपने आप से कहता है, भले ही यह तीर या बो कितने भी पावरफुल हों, लेकिन यह इन सुराओं को नहीं मार सकते हैं। ये चाहे पागलपन की स्टेज में कन्वर्टेड सॉरी सीक्रेट रैंक के एलियन हो। इधर हम वीर को देखते हैं जो मयूर क्रॉसबो का यूज़ करके तीर को चला देता है। जैसे वीर के तीर बो से निकलते हैं तो उसी वक्त जो वीर के तीर थे अपने पास वाले सभी सूराओं को वहीं की वहीं किल कर देते हैं। यह देखकर जियो नियाल जो था वह अपने घुटनों पर आ जाता है और कांपने लगता है। और जियो नियाल के हाथ में जो भी सामान थे वो सभी के सभी नीचे गिर जाते हैं और यहीं पर जियो नियाल घुटनों पर आने के बाद में कहता है, मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि यह आदमी सुपर एलियन से भी ज़्यादा खतरनाक है। इसने तो एक ही बार में मेरे इतने सारे सुराओं को मार दिया है। और फिर इसी के साथ ये एपिसोड ख़त्म होता है। अगर आपको एपिसोड पसंद आ रहे हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन ऑल कर लेना, ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके कि मैंने एपिसोड अपलोड किए या नहीं किए हैं। और नो टेंशन रहिए, आपको एपिसोड लगातार मिलते रहेंगे। थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी इसलिए मैं एपिसोड अपलोड नहीं कर पाया, लेकिन अब से एपिसोड रेगुलर ही अपलोड होंगे। तो वही हूँ, थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी यार, इसलिए नहीं कर पाया, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अब रेगुलर एपिसोड अपलोड होंगे। मैंने एपिसोड बहुत सारे बना लिए हैं, वैसे बहुत सारे तो नहीं, तीन चार एपिसोड कंप्लीट कर लिए हैं, अब अपलोड ही करना बाकी है। और थोड़ा सा नेट का इश्यू भी रहता है, तो सॉरी यार।
हेलो दोस्तों तो पिछले वीडियो में हमने देखा था कि जो वीर था उसने मयूर क्रॉसबो की मदद से बहुत सारे सुराओं को एक साथ ही किल कर दिया था। इसे देखने के बाद में जो जियो नियाल था वह अपने घुटनों पर आ जाता है और हैरान हो जाता है कि वीर ने यह सब आखिरकार किसे किया, यह तो एक राक्षस है, राक्षस। और फिर इसके बाद में हम सीधे ही पहाड़ी के नीचे देखते हैं जहां पर एक सूरा की डेड बॉडी धीरे धीरे पिघलने लगती है और वहीं
जो वीर था वह उस डेड बॉडी को देखने के लिए उसके पास जाता है, जिसके अंदर से हल्की हल्की लिक्विड की बदबू आ रही थी और इसी वजह से जो वीर था वह अपने नाक पर उंगली रख लेता है ताकि बदबू उसके अंदर न जाए। इस डेड बॉडी को देखने के बाद में जो वीर था उसके मन में ख्याल आता है कि ये तो बिल्कुल ज़ीरो की तरह है, लेकिन यहाँ पर ज़ीरो थोड़ी सी अलग है, लेकिन ये जो अभी सूरा मेरे ऊपर अटैक करने के लिए ये ज़रूरी मनुष्यों द्वारा बनाए गए हैं, तभी तो यह मुझे मारने के लिए आ रहे हैं। आखिरकार मुझे मारने का प्रयास कौन कर रहा होगा, मुझे समझ में नहीं आ रहा यार। वीर ने इधर इतना बोला ही था कि इतने में ही जो वीर था वह एकदम से दौड़ते हुए कहता है, अरे नहीं, जैसे उन लोगों को पता चलेगा कि वह मुझे मारने में विफल रहे तो वह इस वक्त मेरे परिवार के ऊपर अटैक करने की कोशिश करेंगे और मुझे तोड़ने की कोशिश करेंगे। मुझे कैसे भी करके मुझे अपने परिवार में अपनी माँ और बहन को बताना होगा कि वह घर से ज़्यादा बाहर ना निकले और इस वक्त तो बिल्कुल भी वह मोरा ग्रह पर एंट्री ना करें। और फिर इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है। अगले सीन में हम अलायंस को देखते हैं, जहाँ पर वीर अपने रूम की तरफ भागता हुआ कहता है, जल्दी से फोन उठाओ, क्या कर रहे हो, जल्दी करो और फोन उठाओ। यहाँ पर वीर अलायंस में आने के बाद में अपनी माँ को लगातार कॉल कर रहा था, लेकिन जो उसकी माँ थी वह अभी भी कॉल का जवाब नहीं दे रही थी। तो यहाँ पर जो वीर था वह समझ जाता है कि जो वीर की माँ थी वह इस वक्त अर्थ पर नहीं है, वह मोरा ग्रह चली गई है। और फिर जैसे वीर को इस बात पर शक होता है तो फटाफट से जो वीर था वह अवनी को कॉल लगा देता है और अवनी से बात करते हुए कहता है, क्या कैप्टन अवनी आप मेरी मदद कर सकती हो, आप किसी को ढूंढने के लिए स्पेशल टास्क फोर्स को भेज सकती हो क्या? और इस, फिर इसी तरीके से जो वीर था वह अपनी पूरी प्रॉब्लम अवनी को बता देता है। और यहाँ पर इसी के साथ यह सीन कट होता है और अगले सीन में हम सीधे ही एक जंगल को देखते हैं और उस जंगल के अंदर एक लेडी जो थी वह एक घोड़े पर बैठी हुई थी और कुछ बंदे आकर उस लेडी का आगे का रास्ता रोक लेते हैं। और इस लेडी की तरफ देखता हुआ उन आदमियों का जो बॉस था वह कहता है, मिस रहेजा, क्या आप हमारे साथ चल सकती हो? इस बात को सुनकर मिस रहेजा यानी जो वीर की माँ थी वह सामने की तरफ देखते हुए बोलते, तुम हो कौन और तुम मुझे क्यों लेकर जाना चाहते हो, मैं तो तुम्हें जानती तक नहीं। वीर की माँ की बात को सुनकर एक बंदा वीर की माँ को बताता है कि बस तुम्हारी जरूरत है और तुम्हारे बेटे को सबक सिखाना है। तभी जो इस टीम का जो बॉस था वह कहता है, इसे इतना समझाने की क्या जरूरत है, बस इसे उठाओ ले चलो। जैसे सभी लोगों को अपने बॉस का हुक्म मिलता है तो वो सभी के सभी वीर की माँ को घेर लेते हैं और उसे घोड़े से उतारने की कोशिश करते हैं। तभी वीर की माँ उनके साथ जाने के लिए मना कर देती है। तभी जो वीर की माँ थी वो उन सभी से कहते हैं, क्या तुम्हें शर्म नहीं आ रही, क्या तुम्हारे घर पर माता पिता नहीं है जो तुम मुझे इस तरीके से ले जाने की कोशिश कर रही हो? तभी अचानक इन इस झड़प के बीच में से एक बंदे का सिर कटकर हवा में उड़ने लगता है और सभी के सभी हैरान हो जाते हैं कि इस वक्त अब क्या हुआ था। और तभी हम देखते हैं कि वीर की माँ का डेविल रूप। और इसी के साथ वीर की माँ हमलावरों की तरफ घूरती हुई कहती है, क्या तुम्हें एक बार कहने में समझ में नहीं आ रहा, यहाँ से चले जाओ। अपने साथी की गर्दन को उड़ता हुआ देखकर सभी के सभी हमलावर डर जाते हैं और वहीं जो उनका पीछे खड़े हुए जो बंदे थे वह पहुंचते हैं, बॉस अब बताओ हम क्या करें, अब क्या अभी भी हम उस पर हमला करें? तभी बॉस कहता है, हाँ बिल्कुल, वह सिर्फ एक लेडी है, उसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हें उसे मार दो।
और इतना कहने के बाद में जैसे ही वह हमलावर चुप होता है, तभी हम देखते हैं कि जो वीर की माँ थी वह एकदम से ही सभी के ऊपर अटैक कर देती है और उनको वहीं का वहीं किल कर देती है। वीर के माँ की स्पीड को देखकर जो हमलावर था वह डर जाता है और डर के मारे उसके मुँह से चीख निकलने वाली होती है कि इतने में हम देखते हैं कि वीर की माँ एकदम से उसके सामने आकर खड़ी हो जाती है। वीर की माँ को अपने एकदम से सामने आने पर वह जो बंदा था वह डर जाता है और वीर के माँ के पैरों में गिर जाता है और ज़ोर ज़ोर से अपना सिर ज़मीन पर देखकर उससे माफ़ी मांगने की कोशिश करता है। लेकिन जो वीर की माँ थी वह अपने एक हाथ से उस जो हमलावर की गर्दन को काट देती हैं और कहते हैं, ये सब कुछ तुम्हें हमला करने से पहले सोचना चाहिए था कि हमला किस पर कर रहे हैं और वह कितना पावरफुल है। और फिर इसी के साथ एकदम से सीन शिफ्ट होता है। अगले सीन में हम बहुत सारे घोड़ों को देखते हैं और उनके ऊपर बंदे बैठे हुए थे, शायद वो किसी को खोज रहे थे। वास्तव में ये बंदे किसी और को नहीं बल्कि वीर की माँ को ही खोज रहे थे। और थोड़ी देर बाद में उन्हें वीर की माँ मिल जाती है और सभी के सभी वीर की माँ की तरफ़ बढ़ते हैं। तभी उनमें से एक बंदा आगे बढ़ता है और पूछता है, मैम, क्या आप ठीक हो? तभी जो वीर की माँ थी वह हैरान होती हुई और अजीब सा पेश बनाकर सामने की तरफ़ देखती हुई कहती हैं, आखिरकार ये लोग हैं कौन? तभी हम देखते हैं कि जो बंदा था वह वीर की माँ के सामने आता है और वह सल्यूट मारता हुआ वीर की माँ से कहता है, मैम, हम स्पेशल टास्क फोर्स टीम की एजेंट हैं और हमें आपकी सिक्योरिटी के लिए भेजा गया है। साथ ही वीर ने आपसे गुजारिश की है कि आप जल्दी से जल्दी शेल्टर को छोड़ दें और फटाफट से अर्थ पर पहुँचे। टास्क फोर्स के मेंबर की बात को सुनकर वीर की माँ आसमान की तरफ़ देखती हुई कहती है, मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि इतने सालों बाद भी हम इन चीज़ों से पीछे नहीं छुड़ा पा रहे हैं। और फिर इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है और अगले सीन में हम सीधे ही वीर के रूम को देखते हैं, जो अपनी माँ का कॉल आने का वेट कर रहा था और टेंशन भी कर रहा था कि माँ आखिरकार गई कहाँ है, वो अभी तक कॉल क्यों नहीं कर रही है। तभी अचानक हम देखते हैं वीर का कॉल फ़ोन में कॉल आने लगता है तो वीर फटाफट से अपने मोबाइल के पास भगता है और जल्दी से जाकर अपनी माँ का कॉल उठा लेता है और कहता है, क्या माँ तुम ठीक हो? तुम ठीक तो हो ना? तभी उसकी माँ जवाब देती है हाँ बेटा मैं बिल्कुल ठीक हूँ। फिर इसके बाद में जो वीर की माँ थी वह वीर से कहती है, बेटे तुम मुझे बताओ कि तुमने आखिरकार किसको छेड़ा है? क्या वह कुछ ज़्यादा पावरफुल है और तुमने कोई गलती तो नहीं की ना? वीर की माँ की इस बात को सुनकर जो वीर था वह अपनी माँ से कहते हैं, चिंता मत करो माँ, अब मैं पहले से बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गया हूँ, अब मुझे इन सब चीज़ों को संभालने दो, अब नो टेंशन रहिए, बस बिल्कुल चिंता मत कीजिए माँ आप। वीर की इन बातों को सुनने के बाद में जो वीर की माँ थी वो अपना मुँह लटकाते हुए वीर से कहती है, मेरे बच्चे मुझे माफ़ कर दे, मैं तुम्हारी रक्षा भी नहीं कर सकती हूँ, मैं बिल्कुल भी अच्छी माँ नहीं हूँ। वीर की माँ यह कहने के बाद में वीर से सवाल करती हुई कहती है, क्या तुमने अपने दादाजी विपुल रहेजा के सामानों को ठीक से रखा है? वीर अपनी माँ के सवाल का जवाब देता हुआ कहता है हाँ माँ, मैंने सभी चीज़ों को ठीक से रखा है और इसके साथ ही उनके दिया हुआ हार भी मैंने अपने गले में पहन के रखा है। और ऐसा कहते हुए वीर अपने गले के नाइन लाइफ केट के पेंडेंट को अपनी माँ को दिखाता है और इसके बाद में जो वीर था वह अपनी माँ के पास जाता हुआ और हँसते हुए कहता है, माँ, आपने मुझे बड़ा करने के लिए बहुत ही मेहनत की है, मैं इसके बारे में सब जानता हूँ माँ, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि अब से मैं तुम्हारी रक्षा करूँ। वीर की इन प्यार भरी बातों को सुनकर जो वीर की माँ थी उसकी आंखों से आंसू आने लगते हैं और वह अपनी आंखों के आंसू को पोंछती हुई वीर से कहती हैं, आज मुझे लग रहा है कि मेरा बेटा बड़ा हो गया है और अपनी माँ को संभाल सकता है। और इसी के साथ यह सीन यहीं पर कट होता है और अगले सीन में हम एक रेगिस्तान को देखते हैं और यह रेगिस्तान कोई और नहीं होता है बल्कि ब्लैक डेजर्ट होता है, जिसके बारे में तानिया बात कर रही थी। ब्लैक डेजर्ट में चलते हुए वीर को काफ़ी समय हो जाता है, जिसकी वजह से उसका खाना पीने का सामान खत्म हो जाता है और वीर प्यास के मारे मरने वाला होता है। तो वीर बड़बड़ाते हुए कहता है, मुझे इस वक्त खाने पीने की चीज़ों की जरूरत है और खासकर मुझे इस वक्त पानी चाहिए, कुछ भी हो मुझे पानी चाहिए। इधर जब वीर पानी की वजह से परेशान हो रहा था तो उसी वक्त हम सिल्वर फॉक्स को देखते हैं जो आराम की नींद लेकर उठ ही रही थी। उसी वक्त वीर को अपने सामने कुछ नजर आता है, जिसे देखता हुआ वीर कहता है, क्या यह सामने की तरफ जो है यह शेल्टर है? और इसके बाद में हम सामने का सीन देखते हैं जहां पर ब्लैक डेजर्ट के बीच में एक खंडर शेल्टर नजर आता है और वीर शेल्टर को अपनी आंखों के सामने देखकर चहकता हुआ वीर कहता है, अरे वाह मज़ा आ गया, अब तो मैं फिर से अलायंस में जा सकता हूँ और टेलीपोर्ट हो सकता हूँ, बस वहाँ का टेलीपोर्टर सही होना चाहिए। वीर ऐसा सोचता हुआ कुछ हो ही रहा था, तभी वीर सीरियस होते हुए अपने हाथों को जोड़ लेते हैं और भगवान से प्रार्थना करने लगते हैं, भगवान बस यहाँ का टेलीपोर्टर सही होना चाहिए और यहाँ का जो टेलीपोर्टर है वह ठीक से काम करता होना चाहिए। हे भगवान, हे ईश्वर, हे अल्लाह, सारे सभी देवताओं को याद करने लगता है। और जब वीर ये सब कुछ याद कर ही रहा था तो केस इसी के साथ यह एपिसोड यही का यही एंड हो जाता है। अगर आपको एपिसोड पसंद आ रहा है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ऑन कर लेना और क्या नाम है, आगे का एपिसोड मैं जल्दी अपलोड करूँगा, तो सॉरी यार, है ना।